सबको मेरा वॉइस आ रहा है? सब लोग चैट बॉक्स पर टाइप करेंगे यस नो। ओके, तो good afternoon all of you. This is our introductory class on CM2 Financial Engineering and Loss Reserving. ठीक है, तो थोड़ा और सामने आओ सब लोग, ऐ सामने बैठो सब लोग। कुछ बोल रहे क्या? सुनाई नहीं दिया मेरे को। ठीक है, तो बेसिकली आज पहले मैं आप लोग को बताऊंगा आप लोग का टाइम टेबल कैसा रहेगा, कब तक हम लोग आ, सबको मेरा वॉइस प्रॉपर आ रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं है वॉइस में? ठीक है, तो आ, कब तक हम लोग इसका सिलेबस को प्रॉपरली खत्म कर सकते हैं, ठीक है, एंड क्या क्या इसमें हम लोग को मेजरली स्टडी करना है। ठीक है, तो CM2 का जो पेपर है इसका name is Financial Engineering and Loss Reserving. ठीक है, पहले इसका नाम था Financial इकोनॉमिक्स, अभी ये लोग नाम कर दिए हैं Financial Engineering and Loss Reserving. देखो इसका इंजीनियरिंग से और ये सबसे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। So it basically deals with stock markets. ठीक है, पूरा जो share price movements and interest rate models है उसको हम लोग इसमें स्टडी करने वाले हैं। ठीक है, दो टॉपिक ऐसे हैं जो आपके CT6 से आए हैं। जब सिलेबस चेंज हुआ था तो CT6 के टॉपिक्स को डिवाइड कर दिया गया। Some of them are in CS2, like 3 to 4 topics are in CS1 and 2 topics came to CM2। ठीक है, तो जो दो टॉपिक आए इसमें उसका नाम है ruin theory and run off triangles. ठीक है, ये दोनों ही बहुत इजी टॉपिक्स हैं। ठीक है, तो ये दो टॉपिक हो गए। तो हम लोग एक बार डिवीजन देखते हैं CM2 को हम लोग कितना पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, आपका जो चालू जो होता है ना, ये आपका चालू होता है EMH से, which is efficient market hypothesis. उसके बाद में आपका आता है यूटिलिटी थियरी, फिर आपका आता है मेजर्स of investment risk, ठीक है। उसके बाद में तीन चैप्टर्स का कॉम्बिनेशन है पोर्टफोलियो, ठीक है। अब देखो ये वाला ruin theory and run off, तो ये सब आपको रिकॉर्डेड में करना है, ठीक है। एकदम सिंपल है, एकदम प्लेन वनीला है। ये तीन मिला के आपका बनता है बुक वन, ये आपका है बुक टू। बहुत सारे टॉपिक्स रिमूव कर दिए गए हैं, जैसे आपका stochastic dominance and behavioural finance पुराने मैट में था चैप्टर थ्री जो कि हट चुका है। स्टोकास्टिक इंटरेस्ट रेट मॉडल्स, ठीक है, वो हट चुका है। तो ये दो टॉपिक हट चुके हैं, तो अब ये दो हम लोग को नहीं पढ़ना है। तो आठ पार्ट में हम लोग इसको डिवाइड करेंगे एंड इसको अगर कोई चाहे तो 45 से लेके 50 डेज, मतलब जब तक हमारा रिजल्ट आता है IFoA का, तब तक कोई भी चाहे तो इसको एकदम पूरा आराम से कवर कर सकता है। नाउ हम लोग का स्ट्रैटेजी बहुत सिंपल है। हम लोग नवंबर मिड तक पूरा टारगेट करेंगे कि किस तरीके से हम लोग इसको खत्म करेंगे, ठीक है। एंड बहुत सिंपल जाएगा, आपको दिन पे घर पे समझो दो से तीन घंटे का रिकॉर्डेड लेक्चर देखना है, बाकी जो भी कराना होगा वो मैं कराऊंगा, ठीक है। टोटल में आपको स्पेंड करने हैं थ्री हंड्रेड आवर्स, ठीक है। दिन का चार घंटा आप मान के चलो आपको पढ़ना है, ठीक है। अब ये वाला जो टॉपिक है ना, अभी ये बताता हूं, ये बुक टू हो गया, उसके बाद में जो रन ऑफ ट्रायंगल्स है ये है आपका last book, this is book eight and this is book seven, ठीक है। अब जैसे मैं आपको बता दूं कितना टाइम इन्वेस्टमेंट है, जैसे ये आपका मैंने कराया है एक क्लास में, ये मैंने कराया है दो क्लास में, ये मैंने कराया है एक या फिर दो क्लास में। तो जैसे समझो टेन आवर्स अगर आप करते हो तो आपका इसका पूरा कंटेंट कवर हो जाएगा, ठीक है। आप इसका जो बुक बनाओगे उसका भी आपको क्लास मिलेगा हमारे लेक्चर पे। तो ये वाला में कुछ भी ऐसा नहीं है, बट हाँ आपको जो भी प्रॉब्लम आएगा वो जैसे मैं कल से ही, जैसे आज तुम लोग कुछ देखा फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, let's say suppose तुमने ईएमएस देखा, उसमें दो तीन टॉपिक में तुमको प्रॉब्लम आया, तो कल से ही हम लोग उसका डिस्कशन चालू कर देंगे। पहले उसका थोड़ा बहुत डिस्कशन करूंगा, फिर जो मेरे को लाइव में पढ़ाना है वो। Now CM2 में ये सबसे ज्यादा स्कोरिंग है, मतलब समझो ये चार टॉपिक से आएगा पचास परसेंट, बहुत स्कोरिंग है। मतलब पेपर में आप देखो दो, दो ऐसा चीज जो एकदम स्कोरिंग है जिसको पास करने के लिए डाला गया CM2 में, वो है ये वाला रन ऑफ ट्रायंगल। मैंने एक क्लास में करवाया है, इसमें चार मेथड्स हैं, कुछ भी नहीं है। एंड रूइन थियरी मैंने दो क्लास में करवाया, ठीक है। तो इसमें ऐसा कुछ है नहीं। पहले क्या होता था, स्टैटिस्टिकली हैवी क्वेश्चंस आता था रूइन थ्योरी में, अभी उसको भी फाइनेंस में कर दिया है कि रूइन, रूइन बेसिकली हो गया कंपनी का दिवालिया निकलना, कंपनी के पास फंड्स नहीं है पैसा देने के लिए, ठीक है। आज जो इंश्योरेंस कंपनी जो पैसा ले रहा है, जैसे मान लो दस हजार रुपया करके ले रहा है दस लोगों से, तो टोटल में ले रहा है एक लाख रुपया, ठीक है। अब मान लो कंपनी का अगर क्लेम आएगा तो कंपनी को अस्सी हजार रुपए देना है, तो एक क्लेम आएगा तो कंपनी सॉल्वेंट रहेगा, लेकिन दो क्लेम आएगा तो कंपनी रुइन हो जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप के फाइनेंस इजी क्वेश्चंस करने, तो फाइनेंस का एक जनरल अंडरस्टैंडिंग होना बहुत जरूरी है। तो ये जो टॉपिक्स है ये आप एकदम सिंपल सा स्ट्रेटेजी बनाओ कि हर दस दिन में आपको कवर करना है। जैसे भी दुर्गा पूजा का छुट्टी होगा, राइट, बट हम लोग का क्लास रहेगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आप हर दस दिन में टारगेट बनाओ कि आप एक कवर करोगे, ठीक है। जैसे पोर्टफोलियो है, मैंने ये पूरा तीन क्लास में करवाया है, इसमें जो भी बुक में है वो तो छोड़ो, बाकी अलग जो हमने फाइनेंस में पढ़ा जितने भी सारे कोर्स करके, तो उसको भी इसमें डाला, ताकि तुम लोग कभी खुद भी अगर अपना पोर्टफोलियो मैनेज करेगा तो एकदम अच्छे से तुम लोग मैनेज कर सकेगा, ठीक है। कि क्यों डाइवर्सिफिकेशन इज इंपॉर्टेंट, क्यों इंडिविजुअल स्टॉक्स में नहीं इन्वेस्ट करके डाइवर्सिफिकेशन में इन्वेस्ट करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में रन ऑफ है एंड रुइन थ्योरी है। तो बेसिकली ये आप अगर ट्राई करोगे तो 40 डेज में ये चार टॉपिक आप कर सकते हो। सबसे पहला आपका प्राइम गोल होना चाहिए जो रिविजनरी नोट्स हमने दिए हैं, ठीक है। तो आप पूरा कॉन्सेप्ट लेक्चर करके इंस्टीट्यूट का मैट का सम्स बना के आप रिवीजन नोट्स प्रैक्टिस करोगे। हर क्लास में आपको जो भी टॉपिक में प्रॉब्लम आता है वो हम लोग डिस्कस करेंगे, बाकी लोग भी सुनेंगे, ठीक है। अब जो नहीं अपडेट कर रहा है अपने आप को वो उसका प्रॉब्लम है, बट जो भी तुम लोग बोलोगे वो मैं पूरा इस पे करा दूंगा, ठीक है। अब ये हो गया हम लोग का रिकॉर्डेड वाला पार्ट। तो अब आते हैं लाइव में हम लोग कैसे चालू करेंगे। अभी हम लोग का जो मेन टॉपिक है उसी से चालू करेंगे जो कि डेरिवेटिव्स का है, ठीक है। तो ये ये ही है मेन CM2 जिसको हम लोग को समझना है। माने पूरा पेपर में तुमको डेरिवेटिव्स ही दिखेगा, मेन मेन यही है, पूरा पेपर में तुमको डेरिवेटिव्स दिखेगा। इसका तीन चैप्टर्स का कॉम्बिनेशन है। फिर इसके बाद वाला जो है वो भी इनडायरेक्टली इसी से रिलेटेड है, बट ब्लैक स्कोल्स तो देखो प्रैक्टिकली काम आता है, ठीक है। जैसे ब्लैक स्कोल्स जो मॉडल है, जैसे ऑप्शन प्राइसिंग हम लोग करते हैं वो काम में आएगा। उसके बाद का दो चैप्टर तुमको प्रैक्टिकली कभी मेरे को नहीं लगता काम में आएगा। जो फाइव स्टेप प्रूफ है वो हम लोग करेंगे, हम लोग समझेंगे, बट वो काम में उतना नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद का जो दो टॉपिक्स का जो बंडल है, जो तुम्हारा क्रेडिट रिस्क है वो काम में आएगा तुमको, मर्टन मॉडल काम में आएगा, टर्म स्ट्रक्चर का टर्म स्ट्रक्चर काम में आएगा, इंटरेस्ट रेट मॉडल्स काम में आएगा, जैसे वैसिसेक मॉडल होगा, होली मॉडल होगा और सीआईआर मॉडल होगा, ठीक है। तो ये सारा बेसिकली मॉडल्स हम लोग पढ़ेंगे इंटरेस्ट रेट का, ठीक है। तो कोर जो है वो ये है, और एक जो टॉपिक है वो है ब्राउनियन मोशन, कि शेयर प्राइस का जो मूवमेंट्स होता है वो स्विफ्ट नहीं होता है। बेसिकली शेयर प्राइस का मूवमेंट कुछ ऐसा होता है, तुम कोई भी शेयर का ग्राफ देखेगा तो we need to understand this कि how to model the share price movements. तो शेयर प्राइस मूवमेंट्स को मॉडल करने के लिए हम लोग ब्राउनियन मोशन का पढ़ाई करते हैं। तो ये भी मैं पूरा लाइव कराऊंगा, ठीक है। तो चार टॉपिक बेसिकली जो इंपॉर्टेंट है, जिससे सिक्सटी परसेंट से भी ज्यादा का आएगा, that is going to be taught live. Now concept is very simple, हर दो वीक्स में हम लोग एक टॉपिक कवर करेंगे। तो अभी जैसे क्या है, अभी आने वाला दो वीक का जो टाइम है उसमें हम लोग डेरिवेटिव्स को अच्छे से कवर करेंगे, ठीक है।
ये कोर है, तुम समझो अभी आने वाला दस क्लास जो अच्छे से समझ गया वो खुद अपना पर्सनल फाइनेंस भी मैनेज कर सकता है और उसको डेरिवेटिव से क्लियर हो जाएगा। तीस परसेंट पेपर derivatives का आएगा। और एक जो कॉमन मिसअंडरस्टैंडिंग है पेपर का CM2 का, वो ये है कि CM2 is not a practical paper. Now जिसका CS2 clear हो गया, जिसका CS1 clear हो गया, सबको मेरा वॉइस आ रहा है ऑनलाइन में, जिसको ये तीन पेपर क्लियर हो गए CM1, CS1 और CS2, अब तुम लोग को थियरी बेस में आना पड़ेगा। थियरी बेस का मतलब क्या है, CM2 में कैसा क्वेश्चन आएगा, मान लो 20 मार्क्स का एक क्वेश्चन है, ठीक है, इसलिए डे वन पे ये चीज बता रहा हूं, 20 मार्क्स का कोई क्वेश्चन है, तुमको ओरिजिनली क्वेश्चन दूर से देख के लगेगा वो प्रैक्टिकल है, ठीक है, बट 20 मार्क्स में जो प्रैक्टिकल आएगा वो सिर्फ 5 मार्क्स का आएगा, बाकी जो आएगा वो थियरी नहीं बोलेंगे, उसको कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बेस पे बोलेंगे। जैसे एक मैं तुमको समझाता हूं, ऑप्शन प्राइस करने बोलेगा बाइनोमियल मॉडल से, उसका देगा 5 नंबर, ठीक है, वो प्रैक्टिकल है, वो सब लोग करना जानते हैं, बहुत सिंपल है। तुम Excel पे डालोगे, क्योंकि they know जब तक बच्चा CM2 में आ रहा है they know how to use Excel and build models. CM2 models का पेपर है, पूरा मॉडल का पेपर है, तो Excel का बहुत वास्ट यूज होगा। मतलब जो हम लोग यहां पर कर रहे हैं समझने के लिए कर रहे हैं, पेपर में कर रहे हैं और कैलकुलेटर से कर रहे हैं, बट तुमको हर चीज का मॉडल रेडी रखना है फॉर वेरीफाइंग your answer. तुम्हारा आंसर प्रैक्टिकल वो लोग को पता है, अगर वो लोग दे दिया CM2 में तो वो गलत बच्चे का नहीं हो सकता है। ऑप्शन का प्राइसिंग मान लो बाइनोमियल मॉडल है, ब्लैक स्कोल्स मॉडल है, कोई भी टर्म स्ट्रक्चर का क्वेश्चन आएगा तो वो तुम डायरेक्टली फिट इन करेगा, उसमें तुमको आंसर मिलेगा, ठीक है। आज जैसे मान लो शेयर प्राइस का जो वोलेटिलिटी होता है, आज जैसे मान लो कोई शेयर प्राइस बहुत ज्यादा वोलेटाइल है, फॉर एग्जांपल बैंक निफ्टी है, Bank Nifty is a collection of 12 top banks in India, ठीक है, Nifty is a collection of top 50 stocks in India, so Nifty is less volatile, Bank Nifty is more volatile. अगर तुमको जानना है कि भाई बैंक निफ्टी का वोलेटिलिटी कितना है तो वो तुमको मार्केट से ऑब्जर्व करके निकालना पड़ेगा। तो वैसे टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, वो क्या होगा, अगर तुम मैनुअली कैलकुलेटर से करेगा तो तुमको आधा एक घंटा भी लग सकता है, बट तुम ये अगर मॉडल से करेगा तुमको एक सेकेंड लगेगा गोल सिक्स से। तो they know the student is very smart, तो प्रैक्टिकल बहुत कम आएगा इसमें। माने इसमें तुम समझ लो टोटल 100 मार्क्स में तुमको 35 से 40 नंबर से ज्यादा, मैं बहुत ज्यादा बोल दिया ये, मैं तुम समझो तुमको 30 नंबर का प्रैक्टिकल तुम समझो, ठीक है, 30 नंबर का तुमको प्रैक्टिकल आएगा, 15 नंबर का तुमको थोड़ा प्रूविंग टाइप का क्वेश्चन आएगा। जैसे हम लोग दो को दो चैप्टर करेंगे 5 स्टेप प्रूफ का, डिस्क्रीट एंड कंटिन्यूअस। अब ये बहुत तो समझ में नहीं आया, बट बता रहा हूं। तो वो प्रूविंग टाइप का थोड़ा आएगा, माने हल्का प्रूफ टाइप का तुमको लगेगा, थोड़ा स्टेटिस्टिकल प्रूफ टाइप का। पोर्टफोलियो बनाने बोलेगा तुमको, डेरिवेटिव से बोलेगा कि पोर्टफोलियो कंस्ट्रक्शन करके दिखाइए। बाकी जो है ना तुम्हारा ये 55 नंबर का, ये एक्चुअली पेपर में इसीलिए इसीलिए फेल होता है। तो ये फेल क्यों नहीं, फेल कैसे नहीं होगा, इसके लिए तुमको पूरा मैट एकदम अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, जो हम लोग पूरा मैट क्लास में पूरा कवर करेंगे। मैं पूरा ए टू जेड चीज कराया हूं, ठीक है, जो तुमको सेट में तुमको ए टू जेड पूरा मैट का पूरा सब चीज तुमको मिलेगा, ठीक है।
और इसमें क्या करना है, एनालिटिकल क्वेश्चन आएगा। एनालिटिकल क्वेश्चन मतलब जैसे मान लो हम लोग थियरी बेस में पढ़ते हैं, एक बार एक बता रहा हूँ कॉल ऑप्शन का, तो कॉल ऑप्शन जैसे मैं तुमको अगर ये बताऊंगा ना S T minus K comma zero का मैक्सिमम, तो इससे तुम्हारा पर्पज नहीं सर्व होगा। आज के क्लास के एंड तक समझ में आएगा ये क्या है। इससे तुम्हारा पर्पज नहीं सर्व होगा, क्योंकि इससे तुम्हारा पर्पज तब सर्व होता जब वो लोग ऐसा क्वेश्चन पूछते कि भाई के इतना है, एस टी इतना है, तुम बताओ पे ऑफ क्या होगा। पर्पज सर्व नहीं होगा। तुमको ये जानना पड़ेगा कि ये क्यों हो रहा है, कैसा हो रहा है, कैसे हम लोग स्ट्रेटेजी बना सकते हैं, ठीक है। एंड CM2 पेपर का जो डायरेक्ट लिंक है वो तुम्हारा है SP5 से एंड 6 से। तो ये पेपर अगर एकदम अच्छे से पढ़ लिया, आगे तुमको फाइनेंस Actuary करने का मन है, तो ये दोनों पेपर बेसिकली तुम्हारे लिए बहुत ईजी हो जाता है। Almost 40 to 50% of the content is same. SP6 में तो समझ लो 70% कंटेंट सेम है, हायर लेवल है बस। एंड SP5 बहुत मैचिंग पेपर है, ठीक है। तो ये तुमको डे वन पे बताया कि प्रैक्टिकल करो समझने के लिए, बट प्रैक्टिकल पेपर ये है नहीं। इसमें 20 नंबर में 5 नंबर का प्रैक्टिकल देगा। फॉर एग्जांपल बोलेगा गोल्ड का फ्यूचर्स है, ठीक है, तो तुमको उसमें फ्यूचर गोल्ड से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछ लेगा। तो जनरल अंडरस्टैंडिंग होना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो जनरल अंडरस्टैंडिंग कैसे मिलेगा, तुम थोड़ा सा न्यूज फॉलो करो। एक बार में अगर ये पेपर क्लियर करना है तो दिन का 4 घंटा तुमको रेगुलर निकालना पड़ेगा। And it's about the flow. तुमको ये समझना होगा कि Excel तो बहुत ज्यादा यूज करना ही है, तो जैसे जैसे पेपर में कराते जा रहा हूं वैसे वैसे पेपर भी मैं करेगा। बट प्रॉब्लम क्या है, मैं कराऊंगा पहले डेरिवेटिव्स, फिर मैं कराऊंगा ब्राउनियन मोशन, बट Excel तुमको करना पड़ेगा स्टार्टिंग से। Excel का पहला चैप्टर is utility theory का, तो वो तुम जब घर पे कर रहे हो तो तुमको उसका साइड बाय साइड Excel भी करना है, ठीक है। एंड जो यहां पर हम लोग कराएंगे, जैसे मैम भी कराएगी पेपर बी का क्लास, और रात में 9:30 बजे जो होगा वो भी वो चलेगा, वो एक वीक के बाद चालू होगा, ठीक है, बेसिकली नवरात्रि के बाद, फ्रॉम अक्टूबर मिड ऑनवर्ड्स, ठीक है। तो ये वाला पे ध्यान देना, डे वन से कमेंटिंग पे ध्यान देना जब मैं पढ़ा रहा हूँ, पोर्टफोलियो कंस्ट्रक्ट कैसे हो रहा है, जो अभी एनएससी का वेबसाइट वगैरह मैं दिखाऊंगा, वो लोग कुछ भी क्वेश्चन पूछेंगे, पी रेशियो। एक्चुअली पेपर का कोई पैटर्न ऐसा रह नहीं गया है, बोलने को बोले तो पेपर का ऐसा कोई पैटर्न रह नहीं गया। इट्स ऑल अबाउट कि तुमको कितना नॉलेज है। जैसे डेरिवेटिव्स अगर कराना चाहूँ तो मैं 5 क्लास में करा सकता हूँ, बट मेरे में 25 क्लास से भी ज्यादा है, क्योंकि क्वेश्चन वैसा वो लोग पूछते हैं, तो उसमें पूरा अंडरस्टैंडिंग होना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो ये बेसिकली एक था। अब जैसे देखो, अब जैसे तुम लोग को सबसे पहले कंपनी का शेयर का मतलब समझना पड़ेगा, ठीक है। अब मैं तुम लोग को एक चीज दिखाता हूं यहां पर पहले, ठीक है, जो तुम लोग को अभी बहुत काम में आएगा।
ये देखो, ये जो है ना, ये तुम्हारा नॉलेज हब बनेगा आने वाला छह महीने के लिए, ठीक है। इस, इसका नाम है N S E India dot com, ठीक है। अब जैसे देखो यहां पर तुमको बहुत सारा इंडाइसेस दिख रहा होगा, ठीक है। जैसे निफ्टी बैंक अलग है, Financial सर्विसेज अलग है, मिड कैप अलग है, लार्ज कैप अलग है, स्मॉल कैप अलग है, निफ्टी फिफ्टी होता है, निफ्टी हंड्रेड होता है, ऐसे बहुत सारे इंडाइसेस होते हैं। तो इंडिया का इकोनॉमी कैसा परफॉर्म कर रहा है ये इंडेक्स से पता चलता है। अब जैसे अगर मैं निफ्टी फिफ्टी में क्लिक करता हूं, ठीक है, एक मिनट, ये निफ्टी का ही है, ठीक है। तो बेसिकली ये चार्ट है, ठीक है। अब इसमें देखो तुमको यहां पर दिखाता है टॉप फाइव स्टॉक्स कौन से हैं, गेनर्स, परसेंटेज चेंज कितना है, वॉल्यूम, वॉल्यूम से क्या समझ में आता है, वॉल्यूम से ये समझ में आता है स्टॉक कितना लिक्विड है। हमने CM1 में कॉन्सेप्ट पढ़ा था बिड आस्क स्प्रेड, तो बिड आस्क स्प्रेड जितना काउंटर लिक्विड होगा स्प्रेड उतना ही कम होता है, और जितना काउंटर इलिक्विड होगा उतना ही स्प्रेड उसमें ज्यादा होगा, ठीक है। माने बाय और सेल के बीच में जो गैप है वो एकदम कम होगा निफ्टी फिफ्टी स्टॉक्स का compare to a illiquid counter, ठीक है। अब जैसे इंडिया में जो चलता है वो तुम्हारा दो एक्सचेंज चलता है, एक तुम्हारा चलता है एनएसई और एक तुम्हारा चलता है बीएसई, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज बोलते हैं इसको, ठीक है। तो वाई एक्सचेंज, अब जैसे देखो पहले फिजिकल ट्रेडिंग होता था, बट वाई एक्सचेंज, एक्सचेंज में क्या होता है, तुम्हारा एक क्लियरिंग हाउस का सिस्टम होता है, ठीक है। अब जैसे क्या होता है, जब भी तुमको शेयर में ट्रेडिंग करना है ना, तो सबसे पहले तुमको अपना डीमटेरियलाइज अकाउंट खुलाना पड़ेगा, जो तुम्हें एक ब्रोकर के थ्रू खुलाता है। जैसे Motilal Oswal financial services is a broker, ठीक है। हर बैंक का होता है, बट बैंक से यूजुअली एक्सपेंसिव होता है। जैसे तुम देखा होगा ग्रो ऐप, जीरोधा, ठीक है, एंजल वन, तो ये सारे ब्रोकर्स है जिसके थ्रू तुम अपना एक अकाउंट खुला सकते हैं। What is the main purpose of a broker, वो बेसिकली उसका एनएससी में एक पूरा अकाउंट है, ठीक है। अब क्या होता है, आपको सबसे पहले मार्जिन जमा करना पड़ता है अपने अकाउंट में, ठीक है। तो it's better कि तुम दस हजार रुपए का कैपिटल अपने मम्मी या फिर अपने पापा से लेके, दस हजार नहीं भी हो तो पांच हजार से तुम चालू करो और तुम अपना एक डीमैट अकाउंट खुला लो, ठीक है। डीमैट अकाउंट खुलाओ और देखो नॉर्मली बाय सेल कैसे होता है, तब तुम थोड़ा मूवमेंट को ट्रैक कर पाएगा, तुम बेटर पेपर को एनालाइज कर पाएगा। ये पेपर देखो, इसमें चालीस परसेंट चीज ऐसा है जो तुम आगे कभी पढ़ेगा भी नहीं, फालतू है। तो जो चीज फालतू है उसको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे तो बेटर रहेगा, और जो चीज एक्चुअल में समझने वाला है उसको जितना बेटर समझ पाए, ताकि आगे कोई भी तुम फाइनेंस में करेगा तुमको बहुत अच्छा नॉलेज रहेगा, ठीक है। I I tell you real story. Shivangi ma'am was selected for PwC Bombay interview. She went Bombay, company पूरा पैसा पे बुलाया, कंपनी चार लोगों को सेलेक्ट किया, ma'am was in fifth. Director जो था वहां का, वो फोन आया उसका एक हफ्ता बाद, बोला अगर एक भी जन छोड़ेगा ना हम आपको लेंगे।
तो हुआ यूं कि उस समय ma'am was might giving some higher level exam, she was not that comfortable in option pay off, ठीक है। तो मैम से वो पूछा कि इसका कुछ कॉम्प्लेक्स एक पूछा होगा, बोले इसका ग्राफ बना के दिखाइए, ठीक है। तो मैम नहीं बता पाई। तो एक क्वेश्चन भी आपका इंटरव्यू चेंज कर सकता है। Now in interview they are not going to ask you कि भाई तुम फाइव स्टेप प्रूफ करके दिखाओ, ये सब नहीं बोलेंगे। यही प्रैक्टिकल चीज तुमसे पूछेगा। तुम तुमसे पूछेगा तुम्हारा स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है, तुम बोलेगा CM2, जहां तुम बोलेगा CM2 तुमसे डेरिवेटिव का बोलेगा कॉल ऑप्शन समझा के दिखाओ, पे ऑफ समझा के दिखाओ, कॉल बेचने का मतलब क्या, खरीदने का मतलब क्या है। तो बेसिक बेसिक तुमको नॉलेज होना चाहिए। बोलेगा निफ्टी बैंक क्या है, निफ्टी क्या है, ठीक है, ये सब पूछता है। तो बेसिकली ये सब तो ठीक है। अब जैसे तुम यहां पर ना कुछ भी कर सकता है, ठीक है। अब जैसे यहां पर अगर मैं मान लो मैं लिस्ट में जाता हूं, ठीक है, लिस्ट में नहीं, अब जैसे मान लो मैं होम में गया, यहां पर देखो तुमको सब चीज दिखेगा। ये बेसिकली तुम्हारा पूरा आ, वो है, ठीक है। यहां पर तुमको हर चीज मिलेगा, ठीक है। तुम इसको पूरा साइट को जितना घाट सकता है, ठीक है, तुम उसको इतना जितना घाट सकता है उतना तुम घाटो इसको, ठीक है। इसमें तुमको सारा जितना भी डेटा है ना पूरा तुमको यहां मिलेगा, जितना भी डेटा है, ठीक है, जितना भी डेटा है, क्या कंपनी का मीटिंग है, क्या कंपनी का, जैसे देखो यहाँ पर बहुत सारे, आ, जैसे यहाँ पर क्या है, Khadim India Limited has informed the exchange about closure of trading window. कुछ भी तुम्हारा न्यूज जो भी होगा ना सब यहीं पर तुम्हारा आएगा, ठीक है। अब जैसे क्या है इसमें, ये तो ठीक है। अब जैसे आपको ये समझना पड़ेगा कि ये जो अपने इक्विटी में जाते हैं, ठीक है, अब जैसे अपने कोई एक कंपनी का एग्जांपल लेंगे तब समझ में आएगा बेटर। एक मिनट, ठीक है। अब जैसे इस पे मैं गया, कोई एक कंपनी का यहाँ पर डालता हूँ नाम तब होगा। जैसे मान लो मैं डालता हूँ एसबीआई का डालता हूँ, ठीक है, SBI State Bank of India, ठीक है। तो ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का करंट शेयर प्राइस है आठ सौ दो रुपया। फिर उनको ये समझना पड़ेगा कि ये आठ सौ दो रुपया है क्या, ये आठ सौ दो रुपया क्या है, ये इसका मार्केट प्राइस है, ठीक है। कंपनी का एक होता है बुक वैल्यू। बुक वैल्यू का मतलब क्या होता है, कंपनी के बुक्स के हिसाब से कंपनी का एसेट माइनस लायबिलिटी करेंगे तो इक्विटी का वैल्यू कितना आएगा, ठीक है। अब ये जो मार्केट प्राइस जो है ये किससे डिटरमाइन होता है, market forces of demand and supply, ठीक है। आज के दिन पे तुम देखिएगा जितना भी सारा स्टार्टअप्स है वो लोग क्यों अपना कंपनी को लिस्ट कराना चाह रहे हैं, bigger fool theory. Bigger fool theory क्या बोलता है कि जैसे मान लो एक कंपनी लॉस मेकिंग है, ठीक है, I as a investor I have taken one percent of that company for maybe fifty crore. अगर पचास करोड़ में एक परसेंट कंपनी खरीदा तो कंपनी का वैल्यूएशन कितना हो गया, पांच हजार करोड़। तुम समझा? अब मैं किसी और को वो चेपूंगा सौ करोड़ में, ठीक है, लॉस मेकिंग कंपनी आज तक कभी प्रॉफिट नहीं कमाया, कंपनी लॉस मेकिंग ही है। अब कंपनी का वैल्यू हो गया पाँच हजार करोड़ से दस हजार करोड़ का। अब मैं मार्केट में बोस्ट करूँगा कि मैंने कंपनी जब खरीदी थी तो पाँच हजार करोड़ की थी, मैंने कंपनी को दस हजार करोड़ का बना दिया। तो इट्स बेसिकली आर्टिफिशियल मनी. तुमको ये देखना पड़ेगा, तुमको अगर कोई भी कंपनी का शेयर में इन्वेस्ट करना है तो तुमको ये देखना पड़ेगा कि वो आदमी का डेली नेसेसिटी में आता है कि नहीं आता है। How to select a stock, पहले ये समझो। तुम आज कंपनी का जो शेयर प्राइस दे रहे हैं, इसका मतलब क्या है, तुमको लगता है कंपनी फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट तुमको इतना देगा। कंपनी फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट कैसे देगा? या तो डिविडेंड देगा, बोनस इश्यूज लाएगा, राइट्स इश्यू लाएगा, ठीक है, या फिर कंपनी का कैपिटल एप्रिसिएशन होगा। जो ग्रोथ स्टॉक्स होते हैं, ग्रोथ स्टॉक्स में क्या होता है कि कंपनी उतना डिविडेंड नहीं देता है, ठीक है। कंपनी क्या करता है, कंपनी के शेयर प्राइस में वो चीज दिखता है, ठीक है। तुम्हें कंपनी का शेयर खरीदा 802 पे, ठीक है, तो 802 से तुम देखिएगा वो दो साल में 1000 पे पहुँच गया, तो तुमको 20% का रिटर्न मिला उस स्टॉक पे, ठीक है। तो तुम आज कोई भी शेयर तभी खरीदेगा जब तुमको लगता है उससे फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट तुमको उतना का आ रहा है, जो एक बेसिक इक्वेशन ऑफ वैल्यू का जो प्रिंसिपल होता है, ठीक है, कि present value of inflow is present value of outflow. Company का जो रेगुलर जो होता है वो होता है बेसिकली अर्निंग पर शेयर, ठीक है, कंपनी कितना कमाया, earning per share is different and dividend per share is different. देखो अब जैसे यहाँ पर बेसिक बेसिक चीज दिया हुआ है, ठीक है, 52 वीक हाई दिया हुआ है, लो दिया हुआ है, ठीक है। अब जो टेक्निकल एनालिस्ट होगा, टेक्निकल एनालिस्ट का मतलब क्या होता है, जो पास्ट डेटा कंपनी का एनालाइज करता है। जो आदमी कंपनी का पास्ट डेटा को एनालाइज करता है उसको हम लोग बोलते हैं टेक्निकल एनालिस्ट या फिर चार्ट। जैसे ये सारा जो डेटा है ना, ये कंपनी का हिस्ट्री है। हिस्ट्री देख के जो बंदा ट्रेड करेगा ना उसको बोलते हैं टेक्निकल एनालिस्ट, ठीक है। अब एक होता है फंडामेंटल एनालिसिस। मैं कंपनी का पूरा एनुअल रिपोर्ट्स देख रहा हूं। एनुअल रिपोर्ट्स देखने का मतलब क्या है, मैं देखना चाहता हूं कंपनी का मार्केट शेयर क्या है। आज के दिन पे एसबीआई का टैगलाइन क्या है, एसबीआई का टैगलाइन है the banker to every Indian, ठीक है। तो बेसिकली कंपनी का बेस बहुत अच्छा बना हुआ है, कंपनी का ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट अच्छा है, कंपनी का रेवेन्यू ग्रो हो रहा है, कंपनी के जो एसेट क्वालिटी है वो इंप्रूव हो रहा है। बैंक के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, एसेट क्वालिटी। आज अगर हम देखें, मैंने ऐसे ऐसे लोगों को लोन दे रखा है जो लोग कभी मेरा पैसा वापस ही नहीं करेंगे। आज यूएस में सब प्राइम क्राइसिस क्यों हुआ? क्योंकि वो लोग पैसा तो दे दिया बट पैसा वापस नहीं आया कभी, तो पूरा इकोनॉमी कोलैप्स हो गया। बैंक कितना लेवरेज ले रखा है, ठीक है। सो और एक चीज है जैसे प्राइस अर्निंग रेशियो, ठीक है। प्राइस अर्निंग रेशियो मतलब क्या है, तुम कंपनी का अर्निंग का कितना गुना देने के लिए रेडी है, ठीक है। अब जैसे मान लो कंपनी का अर्निंग आ रहा है सौ रुपए का, ठीक है। अब जैसे यहां पर आ रहा है ना टेन, ये आ रहा है टेन, मतलब क्या है, कंपनी अगर एक रुपए कमा रहा है तो आज हम दस रुपए देने को रेडी है। ये किसी किसी कंपनी जैसे अडानी जैसी कंपनी का सौ तक भी है ये मल्टीपल, ठीक है। तो अब जैसे लोगों को कॉन्फिडेंस है इस कंपनी में, कम, लोग क्या बोल रहे हैं कि भाई अगर आज तो आप एक रुपए कमा रहे हो तो मैं आपको दस रुपए देने को रेडी हूं आपके कंपनी का शेयर का।
तुम समझो आज मेरा कंपनी अगर पाँच करोड़ का प्रॉफिट कमा रहा है, मतलब पचास करोड़ का वैल्यूएशन पे कोई मेरा कंपनी को बोल सकता है कि हाँ आपके कंपनी में बीस परसेंट इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो प्राइस अर्निंग मल्टीपल ऐसे करके बहुत सारा रेशियोज होता है। तो Financial एनालिस्ट क्या करेगा, वो कंपनी का रेशियोज को एनालाइज करेगा, ठीक है, सारा कंपनी का ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखेगा, रेवेन्यू में ग्रोथ देखेगा, प्रॉफिट में ग्रोथ देखेगा, एसेट क्वालिटी चेक करेगा, आ, आपका देखेगा कि आपका जो लोन है वो आप रीपे कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, ठीक है, आपका कस्टमर इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, आपका मार्केट शेयर क्या, आप मार्केट लीडर हो कि नहीं हो, ठीक है, आप जिस सेक्टर में हो सेक्टर में ग्रोथ है कि नहीं है, ठीक है। तो ये सारी फंडामेंटल चीजों को जो एनालाइज करेगा कंपनी का रिपोर्ट पढ़ के, वो कहलाएगा फंडामेंटल एनालिस्ट, ठीक है ना। और एक होता है इनसाइडर ट्रेडिंग। इनसाइडर ट्रेडिंग का मतलब क्या होता है? इनसाइडर ट्रेडिंग is basically कि आपके पास में कोई प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है जो आपने कंपनी के केएमपी से निकाला है, की मैनेजरियल पर्सन से, पर्सनल से निकाला है, और आप उसके बेसिस पे शेयर पे ट्रेड कर रहे हो, ठीक है। Insider trading is basically banned in India, ठीक है। अब उसके बाद में जैसे आ, मैं इसका एनुअल रिपोर्ट में जाता हूं, ठीक है। आप इसका बहुत सारा कुछ भी एनुअल रिपोर्ट, ये जैसे पीडीएफ एक तो मैं खोल के आपको दिखाता हूं, ठीक है। इसमें आपको सब कुछ दिया रहेगा, ठीक है, इसमें आपको सब कुछ दिया रहेगा, कंपनी का मिशन स्टेटमेंट, विजन स्टेटमेंट, सारा फाइनेंशियल्स। अब देखो जैसे यहाँ पर दिया है, ठीक है, जो मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट को तो क्या चाहिए, कुछ की नंबर्स चाहिए, वो लोग ग्रोथ चेक करते हैं, उसके हिसाब से कंपनी का आज के दिन पे तुम जब कोई ब्रोकर हाउस में एक अकाउंट खुलाएगा ना, तो वो लोग बोलते हैं target price 600, CMP current market price 500, वो लोग कुछ एनालाइज करके वो चीज बोलता है, ठीक है। अब जैसे देखो कंपनी का, अब देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, कंपनी का पैट is what 61,000 crore. अब देखो यहाँ पर एक एरो आ रहा है अप 21.59%, मतलब लास्ट ईयर कंपनी कितना कमाया होगा, 50,000 करोड़, इस साल 60,000 करोड़ कमाया है, समझा। कंपनी का डिपॉजिट अप हुआ, एडवांसेस भी अप हुआ, कंपनी मतलब अच्छा बिजनेस कर रहा है। तो इस तरीके का जो एनालिसिस होता है, यही एनालिसिस आपको करके आगे अपना निवेश करना है, ठीक है। हमारा जो टॉपिक है वो ये नहीं है, ये बेसिकली आपको एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैंने दिया, ठीक है। हमारा जो टॉपिक आता है <coughs> वो बेसिकली आएगा शेयर के बारे में हमने समझा। अब बेसिकली ये जो डेरिवेटिव्स नाम है ये क्या है पहले ये समझते हैं। ये जो डेरिवेटिव्स जो नाम दिया है यहां पर, ठीक है, डेरिवेटिव्स का मतलब क्या होता है, it derives its value from some underlying. वो अंडरलाइंग कुछ भी हो सकता है। अब जैसे मैं बोलता हूं कि कलकत्ता में आज का जो टेम्परेचर है, ठीक है, फॉर एग्जांपल आज का टेम्परेचर मान लेते हैं थर्टी डिग्री है, थर्टी डिग्री सेल्सियस, ठीक है। आज कितना तारीख है? ट्वेंटी नाइन्थ है। मैं बोलता हूं कल से चालू करेंगे सट्टाबाजी। डेरिवेटिव्स का बेसिक जो सेंस है वो है सट्टाबाजी का सेंस है, ठीक है, बेटिंग का सेंस है, ठीक है। मैं बोलता हूं कल से चालू करेंगे, तीस तारीख से चालू करेंगे। तो करना क्या अपने को, कल से अपने कलकत्ता का टेम्परेचर लेंगे, पूरा दिन का एक एवरेज टेम्परेचर आ जाएगा, कोई भी एक ऐप पे आ जाएगा, न्यूज का ऐप पे आ जाएगा, अपने फोन पे भी दिखाता है, ठीक है। तो मैं बोला इस फोन में आने वाला दस दिन का टेम्परेचर अपने देखेंगे, उसका अपने एवरेज लेंगे, ठीक है। आने वाला दस दिन का टेम्परेचर लेंगे, उसका अपने एवरेज लेंगे। जो एवरेज जो आएगा वो अगर 32 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा आता है, 32 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा आता है, तो हर एक डिग्री के लिए, हर एक डिग्री के लिए हमको एक लाख रुपया चाहिए, ठीक है। और अगर वो कम आएगा तो हर एक डिग्री के लिए हम एक लाख रुपया देगा। ये एक सिंपल सट्टेबाजी का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। केकेआर का मैच चल रहा है, ठीक है, ये एक बेसिक हुआ। अब जैसे मान लो दस दिन के बाद में, ठीक है, दस दिन का सारा रिकॉर्डिंग हो गया, एवरेज आया मान लो पैंतीस डिग्री सेल्सियस, पैंतीस डिग्री सेल्सियस आया, तो क्या हुआ, तीन डिग्री ज्यादा हुआ, मेरे फेवर में हुआ ना मेरे अगेंस्ट में हुआ? मेरे फेवर में हुआ तो मेरे को कितना मिलेगा, तीन लाख। ऐसा काम कौन करेगा, ऐसा काम कौन करेगा बताओ मेरे को, ऐसा काम कौन करेगा, सोच के देखो। टेम्परेचर पे बेट कौन करेगा, सोचो, टेम्परेचर पे बेट कौन करेगा? तुम लोग ग्रेट ईस्टर्न का स्टोर में जाना, ठीक है, एसी का कंपनी है एक, ठीक है, और तुम कोई भी आइसक्रीम का दुकान में जाना, ठीक है, तो एसी कब ज्यादा बिकेगा? अभी जैसे लास्ट ईयर में हुआ था, याद है, मतलब एक जो हीट वेव जब चल रहा था, अचानक से देखा सब लोग एसी खरीद रहे हैं। क्यों ऐसा? क्योंकि गर्मी जितना ज्यादा होगा उतना एसी चाहिए। आज के दिन पे जो फैमिली का इनकम पचास हजार महीने का है, ठीक है, गर्मी वो लोग को सारा डेटा मिलता है, डेटा is the king. वो लोग क्या देखता है भाई, पचास हजार कमाने वाला आदमी एसी तब खरीदेगा जब टेम्परेचर पचास छुएगा, ठीक है। तो मेरे को डर किस चीज का लग रहा है, मेरा एसी का काम है, हम, हम वोल्टास में है, हम वोल्टास का फाइनेंस मैनेजर है फॉर एग्जांपल, ठीक है, तो मेरे को तो डर लगेगा। डर किस चीज का लगेगा कि टेम्परेचर अगर पचास डिग्री नहीं छुआ तो हम डिजायर्ड क्वांटिटी नहीं बेचेगा, तो वो जो नोशनल लॉस है उसको कवर करने के लिए हम एक डेरिवेटिव में एंटर करेगा, टेम्परेचर डेरिवेटिव में एंटर करेगा, ठीक है। हम क्या बोलेगा कि भाई अगर मान लो टेम्परेचर पचास के नीचे रहता है, जी समझो टेम्परेचर पचास के नीचे रहता है तो क्या होगा, जी समझो, मेरे को डर किस चीज का है? डर किस चीज का है कि टेम्परेचर 50 के नीचे नहीं हो। तो हम क्या बोलेगा, अगर टेम्परेचर 50 के नीचे होगा तो मेरे को पैसा चाहिए, क्योंकि मेरा बिजनेस में नुकसान होगा जिसको हम डेरिवेटिव का प्रॉफिट से कवर करेगा। यही अगर टेम्परेचर 50 के ऊपर रहेगा तो हम तुमको पैसा देगा। क्यों पैसा देगा? क्योंकि हमको इसको हेज करना है। जो अन, जो कंटिजेंसी है, जो फ्यूचर अनसर्टेनिटी है, हमको उसको हेज करना है। हेज कैसे करेगा? ऐसे हेज करेगा। क्या बोलेगा उसको? हम बोलेगा अगर 50 डिग्री के नीचे है तो क्या होगा, मेरे को तो नुकसान होगा ना। हम कुछ कैलकुलेशन करेगा अपना पास डेटा को देख के, ठीक है। कैलकुलेशन में ये निकल के आ रहा है कि हर एक डिग्री नीचे होने पे, हर एक डिग्री नीचे होने पे मेरे को 5 करोड़ का नुकसान होता है, ठीक है। मेरे को 5 करोड़ का नुकसान होता है और हर एक डिग्री ऊपर होने पे मेरे को 5 करोड़ का एक्स्ट्रा प्रॉफिट होता है। चीज समझो, मेरे को 5 करोड़ का एक्स्ट्रा प्रॉफिट होता है, ठीक है। यहां मेरे को क्या होगा, प्लस 5 करोड़, यहां मेरे को होगा माइनस 5 करोड़। तो सामने वाले का माइंड जो होगा ना वो ऑपोजिट होना चाहिए। माने ऐसा आदमी के संग में हमको डीलिंग करना पड़ेगा जिसको टेम्परेचर कम होने से क्या होगा, फायदा होगा, जिसको टेम्परेचर कम होने से फायदा होगा। जैसे मान लो यूके में होता है, हीटर्स का कॉन्सेप्ट है वहां पर, ठीक है। वहां का टेम्परेचर जैसे स्विट्जरलैंड समझ लो, ठीक है, तो वहां का जो टेम्परेचर है वो माइनस में जाता है, तो वहां पर हीटिंग का कॉन्सेप्ट है। तो वैसा आदमी के संग मेरे को कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा जिसको कम टेम्परेचर होने से फायदा होता है, ठीक है। तो एक एसी का कंपनी कॉन्ट्रैक्ट करेगा एक हीटर का कंपनी को, ठीक है। एसी का कंपनी को डर किस चीज से लग रहा है? Summers are not that hot, चीज समझो, समर्स are not that. अभी एक न्यूज आया था that, uh, you, uh, UK में, यूरोप में तुम्हारा एक दिन में जो टेम्परेचर जो है माने 26 डिग्री सेल्सियस चला गया था, उसका एक न्यूज पूरा फैल गया था, ठीक है। तो ऑपोजिट माइंड होना बहुत जरूरी है, ठीक है। तुम्हारा जहां पर रिस्क है, जहां तुम डेरिवेटिव को यूज कर रहे हैं, रिस्क को कम करने के लिए इसको हम लोग बोलते हैं हेजिंग, ठीक है। जहां तुम डेरिवेटिव का यूज कर रहे हैं सट्टाबाजी करने के लिए, ठीक है, जैसे बड़ा बाजार कलकत्ता में होता है, कॉइन उछाला, हेड आया तो 50 देना पड़ेगा, टेल आया तो 50 मिलेगा, वैसा। जहां तुम प्राइस बिलीफ पे कर रहे हैं कोई चीज को, फाटका कर रहे हैं बेसिकली, तो उसको हम लोग बोलते हैं स्पेक्यूलेशन, ठीक है। और एक जो होता है, फॉर एग्जाम्पल मान लो कोई भी चीज है, ठीक है, जैसे मान लो ये Kolkata है और ये बॉम्बे है, ठीक है। Kolkata में कोई चीज मान लो 10 का मिल रहा है, बॉम्बे में कोई चीज 15 का मिल रहा है, तो लोग क्या करता है, यहां से खरीद के यहां बेचता है, राइट। इसमें कोई टाइप का रिस्क नहीं है, राइट। मेरे को पता लगा सर इतना पैसा कमा लिए, हम लोग भी यही काम करेंगे, तो सब लोग वही काम करेगा। कब तक करेगा? जब तक Kolkata का दाम बढ़ नहीं जाता और बॉम्बे का दाम गिर नहीं जाता। क्यों? Kolkata में आएगा एक्सट्रीम बाइंग प्रेशर और बॉम्बे में आएगा एक्सट्रीम सेलिंग प्रेशर।
आज जो लोग फॉरेन से क्या करता है, यूनिक आइटम उठाता है थाईलैंड से, बैंकॉक से, वियतनाम से यूनिक आइटम उठा उठा के यहाँ लाके बेचता ही है। चाइना में कोई चीज सस्ता मिलता है तो चाइना से उठा उठा के यहाँ पर लाता ही है, बेचता ही है। तो ये तो आर्बिट्राज ही हुआ ना, ठीक है। रिस्क लेस प्रॉफिट को बोलते हैं आर्बिट्राज। कहीं पर सेम चीज, सेम चीज कहीं पर सस्ता मिल रहा है, कहीं पर महँगा मिल रहा है। तो जो आर्बिट्राज है, जो सियाना है, वो क्या करेगा, सस्ता जगह से खरीद के महँगा जगह पे बेचेगा। उसको देख के बाकी लोग भी यही करेंगे। और इकोनॉमिक्स में क्या पढ़ा है, SNP is not, SNP basically क्या है, एसएनपी is not consistent ना। एसएनपी तब तक चलेगा जब तक बहुत लोग एंटर ना कर जाए मार्केट में। बहुत लोग एंटर करेंगे तो क्या होगा, SNP will get converted to normal profits. Super normal profit टिकता नहीं है ना, हम लोग यही पढ़े, और लोग एंटर करते जाएँगे, ठीक है। जिस भी बिजनेस में सुपर नॉर्मल प्रॉफिट्स रहेगा, more firms will enter the market and वो अल्टीमेटली क्या कन्वर्ट हो जाएगा, नॉर्मल प्रॉफिट्स में। समझ गया ना। अब जैसे ये टेम्परेचर का बेट मैंने आपको एक छोटा सा एग्जांपल दिया, ठीक है। अब जैसे विंटर पे चलता है, अभी देखो घर पे कभी भी रजाई निकलता ही नहीं है। नॉर्मल एक बेडशीट जो होता है ना, नॉर्मल जो जिसको बोलते हैं चद्दर से ही हो जाता है काम, कैलकाटा में एटलीस्ट। तो क्यों ऐसा? क्योंकि अब क्या हो रहा है, winters are not so cold. तो ये तो कंपनी को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा ना कि सर्दी में अगर बहुत ज्यादा सर्दी नहीं हो रहा है तो फिर जो वुलन क्लोथ्स है वो तो नहीं बिकेगा। For example a company like Monte Carlo, ठीक है, उसको पता है वो लास्ट दस साल से जो नंबर ऑफ स्वेटर्स सोल्ड है वो डिक्लाइनिंग पे आ रहा है, तो उसको कुछ तो करना पड़ेगा ना। वो क्या करेगा, एंटर करेगा एक ऐसा आदमी के संग जो ऑपोजिट माइंड का हो, समझ रहा है। मॉन्टे कार्लो वाला क्या चाहेगा, टेम्परेचर एकदम पूरा गिर जाए, क्योंकि जितना टेम्परेचर नीचे गिरेगा उतना उसका वुलन क्लोथ्स बिकेगा, राइट। और दूसरा जो आदमी होगा वो क्या चाहेगा, टेम्परेचर एकदम पूरा बढ़ा हुआ रहे। तो मॉन्टे कार्लो जैसा company can connect with what, बताओ, एसी कंपनी। क्योंकि मॉन्टे कार्लो को क्या चाहिए, टेम्परेचर एकदम लो, और एसी कंपनी को क्या चाहिए, टेम्परेचर एकदम हाई। तो ऐसे टाइप के कंपनीज आपस में करते हैं। और तुम एज ए इन्वेस्टर क्या कर सकते हैं, तुम ना तो मॉन्टे कार्लो में पूरा पैसा लगाएगा, ना तुम वोल्टास में पूरा पैसा लगाएगा, तुम दोनों में आधा आधा पैसा लगाएगा, तो तुमको पूरा साल स्टेबल रिटर्न्स मिलेगा। क्योंकि जब सर्दी आएगा तो मॉन्टे कार्लो पैसा ज्यादा देगा, जब गर्मी आएगा तो वोल्टास पैसा ज्यादा देगा, समझ रहे हैं? तो तुम इसको बोलते हैं डाइवर्सिफिकेशन, रिस्क को कम करना। बट ये लोग डेरिवेटिव्स के थ्रू, अब जैसे एक ये एग्जांपल हो गया, ठीक है। अब एक और चीज समझो, जैसे मान लो आ, एक एग्जांपल लेते हैं तुम्हारा। अब जैसे क्या होता है, मेरे को एक्सपोर्ट करना है, ठीक है, मेरे को एक्सपोर्ट करना है, सर्विसेज एक्सपोर्ट किया मैंने, सर्विसेज एक्सपोर्ट किया, बोला Praveen सर आपको CM1 का कोर्स कराना है, हम आपको एक हजार डॉलर देंगे, छोटा अमाउंट हो गया, रुको, एक हजार डॉलर कितना हुआ? नहीं नहीं कम हो गया, आपको एक लाख डॉलर देंगे, ठीक है, हे भगवान आ जाए, ठीक है, ठीक है, तो आपको एक लाख डॉलर देंगे, लेकिन पास होंगे तो देंगे, तो छह महीना पढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि हमको पता है हम पढ़ाएँगे तो बच्चा पास होगा, तीन महीना रिजल्ट का वेट करना पड़ेगा। तो बेसिकली एक लाख डॉलर मेरा रिसीवेबल हो गया नौ महीना बाद, ठीक है। मेरा काम क्या है? पढ़ाना। हम अच्छे से नॉलेज दिया बच्चा को, बच्चा एग्जाम दिया, बच्चा पास हो गया। तो यूएस में जो बच्चा जो बैठा है, यहाँ पर एक स्टूडेंट है, ठीक है, ये यूएस में है, ठीक है। तो अब ये क्या करेगा, यहाँ से पैसा देगा, बट उसका करेंसी क्या है? उसका करेंसी है डॉलर्स और मेरा करेंसी है आईएनआर, ठीक है। मेरे को डर किस चीज का लगेगा? अभी जैसे मान लो, अभी जैसे मान लो आज का जो स्पॉट जो चल रहा है, आज का जो स्पॉट जो चल रहा है वो चल रहा है 82, फॉर एग्जांपल मान लो, ठीक, 86 के आसपास 82 मान लो, ठीक है। आज का स्पॉट चल रहा है 82, अगर आज ही वो मेरे को पैसा दे देता तो मेरा रिसीवेबल कितना होता? 82 लैक्स। बट वो क्या बोला, 9 महीना बाद देंगे। तो डर किस चीज का है, कहीं डॉलर का दाम कम ना हो जाए, तो हमको इस चीज को हेज करना पड़ेगा। तो हम बैंक के पास में गया कि आज से ठीक 9 महीना के बाद में, आज से ठीक 9 महीना के बाद में, देखो ट्रांजैक्शन समझो, यहाँ से मेरे को डॉलर मिलेगा, हम वो सेम डॉलर बैंक को जाके बेचेगा, क्योंकि मेरे को तो डॉलर खाना नहीं ना, मेरे को तो रुपया चाहिए। तो हम क्या बैंक को बोला, 9 महीना के बाद में हम आपको एक लाख डॉलर देंगे, चलो रेट को आज ही फिक्स कर लेते हैं। तो बैंक बोला ठीक है, रेट फिक्स हुआ 85 में, ठीक है, 85 में रेट को मैंने फिक्स किया, मतलब कुछ भी हो डॉलर का दाम, 6 महीना बाद ये जो स्पॉट 82 चल रहा है ये 80 हो जाए, ये 90 हो जाए, कुछ भी हो जाए, ये 0 हो जाए, 200 हो जाए, मेरा क्या रेम्यूनरेशन फिक्स हो गया? The answer is yes. मेरे को कितना मिलेगा? 85 लैक्स, ठीक है। इसको बोलते हैं फॉरवर्ड। फॉरवर्ड में क्या होता है, सब चीज फिक्स होता है, क्या चीज पे है, डॉलर पे है मतलब करेंसी पे है, कितना टाइम पीरियड है, कितना पे रेट आज ही फिक्स हो गया, इसको बोलते हैं फॉरवर्ड। क्योंकि हम बैंक के साथ में किया बोल के इसको बोलते हैं फॉरवर्ड या फिर ओवर द काउंटर, जहाँ दो पार्टी होते हैं, ठीक है। यही अगर हम एक्सचेंज में करता, यही अगर हम एक्सचेंज में करता तो इसको बोलते हैं एक्सचेंज ट्रेडेड फ्यूचर्स, ठीक है ना। दो चीज होता है, एक होता है फॉरवर्ड, एक होता है फ्यूचर्स, दोनों का मतलब बिल्कुल सेम है। एक होता है over the counter, over the counter वाले को बोलते हैं फॉरवर्ड, जो हम बैंक के साथ करता है या फिर हम किसी एक आदमी के साथ में करता है, ओवर द काउंटर, ठीक है। और एक तुम्हारा होता है जो एक्सचेंज के साथ में होता है, एक्सचेंज के साथ में जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं फ्यूचर्स। तो फॉरवर्ड एंड फ्यूचर्स क्लियर है। तो क्या बोला, 9 महीना के बाद में एक लाख डॉलर हम बैंक को देंगे, रेट आज ही फिक्स हो गया। अब 9 महीना बाद का बात करो, रिस्क मैनेजमेंट का बात करते हैं, ठीक है। तुम लोग सब शादी में जाता है, क्यों जाता है?
खाना खाने जाता है ना तो वहां पर चाइनीज अलग, इंडियन अलग, कॉन्टिनेंटल, अभी तो और भी मोमो सोमो सब आ गया, सुशी वुशी सब आ गया, ठीक है। तो क्या तुम सब चीज खा सकते है क्या? नहीं खा सकते है। इच्छा तो है सब चीज खाने का, तुम्हारा रिस्क लेने का इच्छा जो है एंड तुम्हारा रिस्क लेने का औकात दो अलग अलग चीज है। तो पेट का एक कैपेसिटी होता है और बेसिकली पेट का एक इच्छा होता है। तो कंपनी का risk management policy should be defined कि क्या रिस्क को एक्सेप्ट करना है और क्या रिस्क को रिजेक्ट करना है। समझ गया? रिस्क को एक्सेप्ट करना है, रिस्क को रिजेक्ट करना मतलब बेसिकली रिस्क को इंश्योर कराना। जैसे फॉर एग्जांपल पहले क्या होता था ना, हम हम क्या करता था, मेरा फ्लाइट है, ठीक है, यहां से मान लो यहां से दिल्ली, यहां से बॉम्बे, कोई भी फ्लाइट है, तो हम, मेरे को इतना डर लगने लगा कि कोई भी टाइप का फ्लाइट होगा उसमें मैं पे करता था हजार पंद्रह सौ रुपये एक्स्ट्रा। मैंने अपना लास्ट दो साल का डेटा निकाला कि ऐसा कितना बार हुआ है कि मैंने फ्लाइट बुक किया और मेरे को कैंसिल करना पड़ा। The answer was zero. तो मैंने अब उसको इंश्योर कराना छोड़ दिया। तुम समझ, एक साल में मेरा अगर बीस बार बाहर आना जाना है तो एक तरफ का अगर मैं पंद्रह सौ रुपये एक्स्ट्रा दे रहा हूं तो एक एक ट्रिप का कितना हुआ? तीन हजार। मान ले पचास बार कोई आदमी आता जाता है तो डेढ़ लाख हो गया। यही अगर मान ले एक बार में नुकसान होता है तो पच्चीस हजार का होगा, तो up to six times cancellation I am at no loss no profit, right. तो मैंने उसको इंश्योर कराना छोड़ दिया क्योंकि वो मेरे लिए अब छोटा अमाउंट है, ठीक है। तो हाँ, अगर अब जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मैं बता रहा हूं, अभी हम लोग यूरोप जा रहे हैं तो वहां पर बेसिकली विद कैंसिलेशन है, विदाउट कैंसिलेशन है, बीस परसेंट का फर्क है। तो मैं सोचता हूं सारा जो विद कैंसिलेशन है सबको हटाऊंगा और विदाउट कैंसिलेशन करूंगा, ठीक है। तो ये तुमको डिफाइन करना पड़ेगा कि तुम कितना का लॉस सह सकते हैं। अब जैसे यहां पर देखो, ये मान लो ये अस्सी है और ये नब्बे है, मैं क्या चाहूंगा, क्यों अस्सी क्यों हो जाए? अगर अगर एंटर, चीज समझो, अगर एंटर नहीं किया होता तो मैं क्या चाहूंगा, नाइंटी, तो उस केस में मेरा क्या होता, नाइंटी लैक्स होता। यही मेरा एक कॉम्पिटिटर है, बहुत लोग पढ़ाता है ActuarialScience, ठीक है। मेरा कॉम्पिटिटर क्या किया, उसको भी एक लाख का ऑफर आया, लेकिन मेरा कॉम्पिटिटर क्या किया, वो रिस्क को हेज नहीं किया क्योंकि उसका CM2 क्लियर नहीं था, ठीक है, वो रिस्क को हेज नहीं किया तो वो ओपन छोड़ दिया उसको। तो और क्या हुआ, रेट क्या हुआ, नाइंटी, तो इस केस में तो उसको फायदा हो गया, उसको कितना का फायदा हो गया, पांच लाख का फायदा हो गया ना, ठीक है। अगला बार क्या होगा, अगला बार हो सकता है रेट सेवेंटी हो जाए, बट ये जो एट्टी फाइव का मैंने जो फिक्स किया, इससे मैंने खरीदा चैन का नींद, क्योंकि मेरा काम क्या है पहले ये समझो, मेरा काम है पढ़ाना। I am not the right person to predict the INR dollar का करेंसी रेट और द इंटरेस्ट रेट, उसके लिए अलग से बैंकिंग हाउसेज है, जेपी मॉर्गन, बोफा, ये सब का, मॉर्गन स्टैनली लोग का पूरा पूरा टीम बैठता है। तो मेरा काम क्या है, मेरा काम है पढ़ाना। तो I will always try to hedge what is possible. तो मेरा रिस्क मैनेजमेंट पॉलिसी में मैंने सोचा है कोई भी चीज अगर दो लाख के ऊपर का है तो मैं उसको इंश्योर कराऊंगा, नहीं तो मैं नहीं कराऊंगा, समझा। तो कंपनी का रिस्क मैनेजमेंट डिफाइंड होता है कि तुम कितना रिस्क लेने को रेडी है, नहीं तो फिर उसका इंश्योरेंस कराओ, ठीक है ना। तो ये एक एग्जांपल हुआ। और एक एग्जांपल देखो, जैसे मान लो एक फार्मर है, ठीक है, फार्मर है और एक बेकर है, ठीक है, ये लोग को लगता है मान लो वीट अभी स्पॉट चल रहा है 35 पर किलो, ठीक है, फार्मर करेगा 100 किलो का प्रोडक्शन छह महीना के बाद में, ठीक है, डर किस चीज का लगेगा? डर किस चीज का लगेगा बताओ? कहीं रेट गिर ना जाए, क्योंकि फार्मर तो बेचेगा ना, फार्मर तो बेचेगा और बेकर खरीदेगा, तो फार्मर को क्या चीज का डर लग रहा है? कम ना हो जाए। बेकर को क्या चीज का डर लग रहा है? बढ़ ना जाए। तो दोनों क्या करेगा आपस में, फार्मर बोलेगा बेकर को और बेकर बोलेगा फार्मर को, देखो भैया तुमको बेचना है, हमको खरीदना है, ठीक है, तुम छह महीना बाद बेचेगा, उस समय हो सकता है रेट तीस हो जाए, चालीस हो जाए, रेट चलो आज ही फिक्स कर लेते हैं, ठीक है। तो ये लोग दोनों आपस में बैठा, सेटल वेटल किया, थोड़ा डेटा स्टडी किया, रेट निकल के आया थर्टी एट पर किलो। अब दोनों कोई कोई टाइप का प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, क्योंकि सोचो ना, अगर मान लो रेट तीस हो जाएगा तो नुकसान किसका? फार्मर का। रेट चालीस हो जाएगा तो नुकसान किसका? बेकर का। तो ये लोग क्या किया, एक जो रिस्क था उससे क्या किया, उस रिस्क को कम किया, रिस्क को हेज किया, इसको बोलते हैं हेजिंग। जब तुम्हारा ऑलरेडी एक एक्सपोजर है, जब तुम्हारा ऑलरेडी एक एक्सपोजर है और तुम उस रिस्क को हेज करना चाहता है, that is hedging. But जब तुम्हारा कोई एक्सपोजर नहीं है, तुम क्या बोला, कोई दिन अचानक से उठा बोला हम वीट फ्यूचर्स में ट्रेडिंग करेंगे, ठीक है, हम वीट फ्यूचर्स में ट्रेडिंग करेंगे, ठीक है, तुम क्या किया, यही सेम चीज को बाय कर लिया। मैंने तुमको लगता है, तुमको लगता है कि रेट इससे ऊपर जाएगा, ठीक है, आज के हिसाब से जो रेट चल रहा है छह महीना आगे का, एक किलो गेहूँ का वो चल रहा है अड़तीस, थर्टी एट। तुमको लगता है कि छह महीना बाद ये जाके होगा फोर्टी टू, तुम क्या किया, हजार किलो बाय का ऑर्डर लगा दिया, फ्यूचर्स, फ्यूचर्स, ठीक है, एक्सचेंज में बाय पे लगा दिया, ठीक है। तो अब तुम क्या किया, you are long, you are long, छह महीना के बाद में if the rate is thirty five, तो तुमको एक एक किलो में कितने का नुकसान हो रहा है, तीन रुपया का, मैंने तुमको तीन हजार रुपया का नुकसान हो जाएगा, ठीक है। ओटीसी में क्या होता है, ओवर द काउंटर में क्या होता है, ओवर द काउंटर में हम अपने हिसाब से बोल सकते हैं, भैया मेरे को पच्चीस किलो का कॉन्ट्रैक्ट करना है, मेरे को तीस किलो का कॉन्ट्रैक्ट करना है, मेरे को पचास साठ। फ्यूचर्स में क्या होता है, वो स्टैंडर्डाइज होता है। स्टैंडर्डाइज का मतलब क्या होता है, स्टैंडर्डाइज का मतलब होता है कि लॉट सिस्टम होता है। जैसे मैंने तुमको एसबीआई दिखाया ना, एक्सचेंज में क्या होता है, निफ्टी में हर एक कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू इस मोटा मोटी टेन लैक्स। तुमको जैसे कोई भी चीज का अगर निकालना हो, मैं तुमको दिखा देता हूं। जैसे एसबीआई का शेयर प्राइस कितना था, आठ सौ था, तुम दस लाख को आठ सौ से डिवाइड करो तो कितना आएगा, आठ सौ इंटू सौ कितना होता है, आठ सौ इंटू हजार, माने करीब करीब बारह सौ से तेरह सौ का लॉट होगा, बारह सौ से चौदह सौ का लॉट होगा। मैंने समझा, आठ लाख से बारह लाख तक का लॉट होता है, वो उसको ब्रेक नहीं करता है निफ्टी, माने आठ से बारह लाख का लॉट साइज होता है। तो तुम जो भी कॉन्ट्रैक्ट करेगा ना, अगर मान लो तुमको एसबीआई का फ्यूचर्स बाय करना है, एसबीआई का फ्यूचर्स बाय कर, फ्यूचर्स मतलब क्या, जो एक्सचेंज ट्रेडेड है। फॉरवर्ड का मतलब क्या है, ओटीसी दो लोग के बीच में होता है, ठीक है। तो तुम क्या करेगा, एक लॉट मतलब क्या हो गया तुम्हारा बारह सौ का क्वांटिटी, उससे नीचे तुम ट्रेड नहीं कर सकते। तो F&O जो है फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस का जो खेला है वो छोटा मीडियम क्लास लोग के लिए नहीं है, बट मीडियम क्लास लोग करता है और नुकसान करता है, ठीक है, और कुछ नहीं करता है। घर पे कोई पापा दीदी भैया कर रहे तो मना कर देना, ठीक है, मत करने देना, ठीक है। देखो <clears throat> ये हो गया। अब इस चीज का मतलब समझो। अब जैसे मान लो स्पॉट होता है एक, और मैंने आपको बोला फॉरवर्ड, ठीक है। जैसे आप शेयर्स में समझो, मेन जो है शेयर्स में समझो, कॉन्सेप्ट समझा, बंद कर दो, इसे कोई दिक्कत नहीं, सामने वाले नहीं चाहिए। सब लोग को ऑनलाइन में क्लियर हो रहा है यहां तक, कोई भी दिक्कत प्लीज चैट बॉक्स पर टाइप कर दीजिएगा, कोई भी दिक्कत है तो। देखो अब जैसे स्पॉट है और फॉरवर्ड है, ठीक है। अब शेयर का बात करते हैं, तो शेयर्स में क्या होता है ना, जैसे मान लो तुम स्पॉट बाय किया तो तुमको एसबीआई आज एक, एक शेयर एक सौ आठ सौ दो का पड़ेगा, ठीक है। यही मान लो तुमको सौ शेयर बाय करना है तो तुमको कितना रुपए चाहिए, मोटा मोटी अस्सी हजार रुपए चाहिए, मोटा मोटी, ठीक है। तो अस्सी हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट में तुम क्या कर सकता है, तुम सौ शेयर बाय कर सकते हैं, ठीक है। फ्यूचर्स में क्या सिस्टम होता है, फ्यूचर्स में सॉरी फ्यूचर्स में क्या सिस्टम होता है ना, फ्यूचर्स में क्या होता है, मान ले एक लॉट है तेरा बारह सौ का, ठीक है, तो बारह सौ इंटू आठ सौ जब हम लोग करेंगे तो कितना आएगा, नौ लाख साठ हजार ये आएगा ना, नौ लाख साठ हजार आएगा ना। तो ये पूरा पैसा नहीं देना होता है। मान लो तीन महीने का फ्यूचर्स है, तीन महीने का फ्यूचर्स है, ठीक है। अब स्पॉट जैसे मान लो चल रहा है आठ सौ दो, तो तीन महीने का जो फ्यूचर का जो रेट चलेगा वो तुम्हारा चलेगा आठ सौ दस के आसपास। फ्यूचर का मतलब क्या है, आज का रेट है आठ सौ दो, तीन महीना बाद का रेट क्या होगा फ्यूचर, तो फ्यूचर का रेट क्या होगा आठ सौ दस। कैसे आ रहा है मैं बता रहा हूं। आपने जब सौ रुपया आज इन्वेस्ट करते हैं तो उसको फ्यूचर में लेके जाते हैं ना तीन साल, वही चीज इसको भी कर रहे हैं। जो चीज आज आठ सौ दो का है उसको तीन साल आगे लेके जाएंगे तो वो आठ सौ दस का मिलेगा। बेसिकली ये सिंपल कैलकुलेशन यही है, इसका हम लोग पूरा देखेंगे कैसे होता है, बट यही बेसिक कैलकुलेशन है। तीन महीना आगे का दाम, तीन महीना आगे का दाम तो मान लो आठ सौ दस, ठीक है, आठ सौ दस दिख रहा है।
तुम क्या किया, तुम बाय किया। एक्चुअली लोग क्यों फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं, तुमको अभी पूरा पैसा नहीं देना है, ये एक टाइप का जुआ है और कुछ नहीं है, ठीक है। तो तुम क्या किया, 810 पे बाय का ऑर्डर लगाया, ठीक है। तुम कितना क्वांटिटी का ऑर्डर लगाया, 1200 का, क्योंकि लॉट साइज है तो लॉट साइज को तुम ब्रेक नहीं कर सकते, तुम अपने हिसाब से 10 15 20 नहीं कर सकते। ये लोग क्या बोलता है, बोलता है आपको पूरा जो, जैसे मान लो 10 लाख रुपए, मोटा मोटी 10 लाख का तुम कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू है, ठीक है। तो तुमको क्या करना है, पूरा 10 लाख रुपए नहीं देना है, तुमको क्या करना है, पूरा 10 लाख रुपए नहीं देना है, तुम देगा इसका 15%। माने तुम क्या कर सकता है, 1.5 लाख रुपया लगा के ना 10 लाख का माल उठा सकता है। तुम 1.5 लाख रुपया लगाया है, अब तुम 10 लाख का माल उठा लिया है। अब आगे का देखो, ठीक है, 3 मंथ फ्यूचर्स प्राइस जो तुम बाय किया है 810 पे, अब तुम बाय क्यों किया, क्योंकि तुमको क्या लगता है एसबीआई का दाम जाएगा ऊपर, ठीक है। अब 3 महीना हो गया, 3 महीना बाद तुम्हारे को जो दाम दिख रहा है वो दिख रहा है 825 या फिर 725, ठीक है। अगर 825 होता है तो क्या होगा, ध्यान देना, 15 करके क्या होगा बताओ, 1200 शेयर पे प्रॉफिट। अगर 725 होगा तो क्या होगा, 810 माइनस 725 कितना होता है, इंटू 1200 में तुमको क्या हो जाएगा, नुकसान। माने प्रॉफिट होगा तो अच्छा होगा, लॉस होगा तो भी अच्छा होगा, एक टाइप का फाटका और कुछ नहीं है। माने you have taken 6 times leverage, 5 times leverage. किसी किसी में 20% पैसा देना होता है, किसी किसी में 25% पैसा जमा देना पड़ता है। और ये क्या होता है, हर दिन मार्क टू मार्केट होता है, हर दिन mark to market. For example जैसे मान लो 800 में तुम बाय का ऑर्डर लगाए फ्यूचर्स में, एक दिन बाद उसका दाम हो गया 810, ठीक है। तुम बाय लगाया मतलब ऊपर जाने से तुमको प्रॉफिट आएगा। यही तुम फ्यूचर सेल भी कर सकता है, उस केस में क्या होगा, नीचे जाने से तुमको प्रॉफिट होगा, ठीक है। 800 का 810 हो गया तो 10 रुपए करके तुमको 1200 पे प्रॉफिट हो जाएगा। ये तुम्हारा मार्जिन अकाउंट में ऐड हो जाएगा, 10 रुपए करके 1200 तुम्हारा मार्जिन अकाउंट में ऐड हो जाएगा, ठीक है। यही मान लो तुम 800 में बाय का ऑर्डर लगाया होता और 780 हो जाता तो क्या होगा, 20 रुपए करके तुमको 1200 पे नुकसान होता, तो तुम्हारा मार्जिन अकाउंट से डिडक्ट हो जाता। अब मार्जिन का खेला क्या है, देखो जो डीमैट अकाउंट है, जो ब्रोकर है, वो क्या बोलता है, बोलता है मार्जिन जब तक नहीं है ना अकाउंट में, जब तक मार्जिन है तभी तक तुम्हारा बात सुनेंगे, जब मार्जिन नहीं है तो तुम मेरे को कुछ मत बोलो, मार्जिन लेके आओ उसके बाद मेरे से बात करो। तो जब स्टार्टिंग में जो हम लोग डालते हैं उसको बोलते हैं इनिशियल मार्जिन। जैसे मान लो तुम डाल दिया 10 लाख का 20%, तुम 2 लाख रुपए डाल दिया। अब इसमें क्या होगा, तुम ट्रेड वगैरह डालेगा तो इसमें एडजस्टमेंट्स होंगे, ठीक है। जैसे मान लो तुमको बहुत भारी नुकसान लग गया, एक महीने से नुकसान लगते जा रहा है, लगते जा रहा है। एक होता है मिनिमम मेंटेनेंस मार्जिन जिसके नीचे तुम जा नहीं सकते हो। तुम एक जो ट्रेड लगाया, जैसे मान लो मेंटेनेंस मार्जिन है पचास हजार रुपए का, ठीक है, तुम्हारा मार्जिन अकाउंट में साठ हजार रुपया का नुकसान करके फिर तुम एक ट्रेड लगाया, उसमें तुमको बीस हजार का नुकसान हो गया। अब क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, चालीस हजार रुपये बोल रहे हैं। अब ये लोग बोलेगा भैया देखिए, अगर मान लो तुम्हारा कोई भी ट्रेड एक्टिव है तो बोलेगा अगर माल नहीं काटना है, अगर आप चाहते हैं कि हम आपका माल नहीं काटे तो अभी के अभी पूरा पैसा को रिस्टोर करिए। रिस्टोर करके कितना में लेके आइए, दो लाख। जैसे ही मार्जिन मेंटेनेंस मार्जिन के नीचे जाएगा तुमको आरएमएस सेलिंग का कॉल आ जाएगा, माने स्क्वायर ऑफ कर देगा वो लोग तुम्हारा ट्रेड। और ये पूरा ऑटोमेटेड होता है, एक दिन वार्निंग देगा, दो दिन वार्निंग देगा, क्योंकि markets are very volatile now. वो लोग रिस्क क्यों लेगा भाई? Because exchange में क्या होता है, क्लियरिंग हाउस का सिस्टम होता है। क्लियरिंग हाउस का मतलब क्या है, clearing house acts as the buyer to every seller and seller to every buyer. तुम एक्सचेंज में ट्रेड कर रहे हो, लेकिन तुम कर तो किसी आदमी के संग में रहा है, वो तुमको दिख नहीं रहा है, वो दीवार के उस पार है। दीवार बेसिकली क्या, एक्सचेंज क्या कर रहा है, क्लियरिंग हाउस क्या कर रहा है, क्लियरिंग हाउस क्या कर रहा है, यहां पर मान लो मैं प्लस कर रहा हूं तो क्लियरिंग हाउस मेरे लिए माइनस कर दे रहा है, यहां पर कोई माइनस कर रहा है तो क्लियरिंग हाउस प्लस कर दे रहा है। कर हम लोग दोनों ही रहे हैं, बट सौदा कैसे हो रहा है, हम इसके साथ, ये मेरे साथ, हम ये इसके साथ, ऐसे इस तरीके से हो रहा है। तो it is acting as the buyer to every seller and seller to every buyer. And इसका और एक सबसे बड़ा रीजन क्या है ऐसा करने का, अब ये क्या कर रहा है, ये सबसे मार्जिन ले रहा है, तो क्रेडिट रिस्क तो हो गया जीरो। सामने वाला आदमी जब मान लो नुकसान होता है, सामने वाला आदमी बोला ट्रेड नुकसान हम आपको जानते ही नहीं है, बोल के भाग जाएगा, कुछ नहीं होगा, तुम कुछ नहीं कर पाएगा, ठीक है। इसीलिए अब जो ओटीसी कॉन्ट्रैक्ट्स है ना, उसमें भी तुम्हारा मार्जिन का सिस्टम आ गया, पहले नहीं होता था। उसमें भी मार्जिन का मार्जिन के बिना कुछ काम नहीं होगा, ठीक है, मार्जिन के बिना कोई काम नहीं होगा। मतलब मार्जिन क्या है, cushion against losses, cushion against अगर मार्केट तुम्हारे रिवर्स में जाता है, ठीक है ना, तो तुमको पैसा, चीज समझो बेसिकली क्या हो रहा है यहां पर, सामने वाला का फेवर में नहीं गया ट्रेड, तो उस केस में क्या होगा, सामने वाला को कुछ नहीं करना है, उसका अकाउंट में पैसा रहेगा, वो पूरा कट के नील हो जाएगा, उससे पैसा मांगना नहीं पड़ेगा। तो एक्सचेंज वो सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, ठीक है। ये बेसिक डिफरेंस है फ्यूचर्स में और फॉरवर्ड में। फॉरवर्ड में हम कर रहे हैं बैंक के साथ में, तो बैंक को तो डर लगेगा ना कि हम पैसा देगा नहीं देगा, तो बैंक पहले बोलेगा मार्जिन रखिए। तो मार्जिन का सिस्टम है, बट ओटीसी में उतना अच्छा नहीं है जितना फ्यूचर्स में है। वहां पर तुम अपने हिसाब से कस्टमाइज करा सकता है, बट यहां पर तुम कस्टमाइज नहीं करा सकता है, ठीक है। ये बेसिक डिफरेंस है फ्यूचर्स में और फॉरवर्ड में। बेसिकली फ्यूचर मतलब क्या, आगे का रेट, बट रेट आज ही फिक्स हो जाएगा, है तीन महीना बाद का, छह महीना बाद का, नौ महीना बाद, रेट आज ही फिक्स हो जाएगा, ठीक है। एक बेसिक चीज और देखो, ठीक है, आईपीएल में मैच चल रहा है, जैसे मान लो मुंबई इंडियंस और कौन सा टीम है, अरे बोलो टीम का नाम, सीएसके। यहां पर मुंबई इंडियंस सीएसके, ठीक है। अब जैसे मान लो आईपीएल में तो कुछ भी हो सकता है, जैसे मान लो एवरेज में जो रन बन रहा है आज के दिन पे बन रहा है 200, ठीक है। मुंबई इंडियंस वर्सेस सीएसके का मैच चल रहा है, हम बोले 200 के ऊपर मुंबई इंडियंस बैटिंग, देखो ये रोहित शर्मा बना दिया यहां पर, ठीक है, रोहित शर्मा बैटिंग में है। हम बोले कि 200 के ऊपर हर एक रन जो बनेगा हमको 10 लाख रुपए चाहिए, ठीक है। 200 का एक बेसिकली स्ट्राइक फिक्स हुआ, ठीक है। हम बोले 200 के ऊपर जितना भी रन बनेगा, मान लो 201 बना तो मेरे को कितना चाहिए, प्लस 10 लैक्स। 202 बना तो मेरे को कितना चाहिए, समझा, हर एक रन के लिए मेरे को कितना चाहिए, 10 लाख। एंड 200 के नीचे जितना भी बनेगा, मुंबई इंडियंस जितना भी बनाएगा, हम 10 लाख देंगे, समझा। यही अगर मान लो 195 हो जाता तो क्या होगा, माइनस फाइव लैक्स, हाँ माइनस फिफ्टी लैक्स सॉरी। तो फ्यूचर्स में क्या है, ऊपर तरफ अगर हम ये बोलते हैं ऊपर तरफ का, यही basically this is a kind of a buy order, this is a kind of a buy order. यही हम बोल सकते हैं कि 200 के नीचे होने से हमको हर एक रन नीचे होने का 10 लाख चाहिए, that is a kind of a sell order. नीचे जाने से जब प्रॉफिट आ रहा है that is a sell order, ऊपर जाने से जब प्रॉफिट आ रहा है that is a buy order, ठीक है। ये जो फ्यूचर्स है इस इधर is obligation, obligation मतलब तुमको उसको ओबे करना ही होगा। फ्यूचर्स में एंटर करने का मतलब क्या, it is a obligation. एक बार एंटर कर गया मतलब तुम उसको काट नहीं सकता है, ऐसे नहीं होता छोड़ो छोड़ो दोबारा चालू करते हैं, नहीं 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 नहीं, वो चीज नहीं पॉसिबल है। एक बार एंटर कर गया मतलब आप जो भी नफा नुकसान तुमको करना पड़ेगा, ठीक है। तो बोला हम मजाक कर रहे थे, नहीं वैसे नहीं होता है, उसमें ट्रेड लग गया मतलब लग गया, ठीक है। <clears throat> मेरा भैया डी शॉ में डीलर का काम करता है, मैंने बहुत हाई लेवल पे, उनका काम यह है कंपनी का ट्रेड मारना। जैसे मान लो पांच हजार करोड़ हो, दस हजार करोड़, पचास हजार करोड़, उसके लिए भैया को मिलता है दस करोड़ रुपया, क्योंकि अगर एक भी इधर उधर हो गया ना भाई तो कितना भारी नुकसान होगा आइडिया नहीं है। ये सब जो ब्लॉक डील्स होता है ये सब ऐसा नहीं कि कोई भी आदमी मार देगा, टर्मिनल पे जो बैठता है it's very risky, सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर में आएगा। तुमको क्लाइंट बोला प्लस करने, तुम माइनस कर दिया तो गया ना भाई, ठीक है। तो बेसिकली बेटिंग है, अगर आपका कोई अंडरलाइंग एक्सपोजर नहीं है तो मतलब आपका पहले तीन टाइप का चीज मैंने डिस्कस किया, एक मैंने डिस्कस किया speculation. Speculation is basically what your price belief.
ठीक है, बिलीफ का स्पेलिंग क्या होता है? बीई, ये, ठीक है। तो बेसिकली स्पेकुलेशन कौन होता है? जिसके पास में जिगरा है, वो बेसिकली क्या कर रहा है, उसको पता है वो फाटका कर रहा है, ठीक है। तो जिसका हिम्मत होगा वही कर सकता है, नहीं तो नहीं कर सकता है, ठीक है। एक है हेजर, इसका बहुत फटता है, ठीक है। आज जैसे वही तो बता रहा हूं ना, आप जैसे मान लो अगर आप देखोगे कोई मूवी टिकट है, तुम्हारा गर्लफ्रेंड से बहुत झगड़ा होता है, होता ही लड़का लड़की में झगड़ा तो होता ही है। तुमको पता है कल का मूवी टिकट बुक तो कर लिया, तुमको ये नहीं पता कि कल तक मूड अच्छा रहेगा कि नहीं, तो वो मूवी टिकट का भी इंश्योरेंस ले लिया कि भाई अगर अच्छा रहा तो जाएंगे, नहीं तो कैंसिल होगा तो पूरा पैसा मिल जाएगा। तो मूवी टिकट तक का भी इंश्योरेंस आ गया, ठीक है। तो हेजिंग, हेजिंग में बेसिकली क्या है, आप क्या कर रहे हो, आप अपना जो है रिस्क को कम कर रहे हो, क्योंकि आपका ऑलरेडी एक अंडरलाइंग एक्सपोजर है, आप रिस्क को कम कर रहे हो, तो that is hedging. और एक जो होता है that is arbitrager, इसको हम लोग बोलते हैं सियाना। माने बेसिकली इसका काम क्या है, इसका काम क्या है, रिस्कलेस प्रॉफिट। इसका काम है रिस्कलेस प्रॉफिट। लेकिन तुमको क्या लगता है आज के दिन में कोई रिस्कलेस प्रॉफिट कमा सकता है? बताओ, बिना रिस्क के क्या कोई प्रॉफिट कमा सकता है? The answer is no. इसीलिए एक स्टेटमेंट है, arbitrage kills arbitrage. Arbitrage kills arbitrage का मतलब क्या, अभी आर्बिट्राज दिख रहा है बट एक सेकंड में ही, अ, खत्म हो जाएगा, क्योंकि there are lot of profit hungry investors those who are looking for these kinds of opportunities. माने वो लोग ऐसा अपॉर्चुनिटी खोज रहे हैं। तो अगर मान लो बहुत लोग बैठे हैं, अगर हल्का सा भी मिस प्राइसिंग दिखेगा तुरंत वो लोग, अ, जहां पर कम है वहां पर प्लस डालेंगे, जहां पर ज्यादा है वहां पर माइनस डालेंगे, तो तुरंत वो एडजस्ट हो जाता है। जब ऐसा भी हो सकता है जब तक तुम ट्रेड मारो उसके पहले ही तुमको, तुम मारा था प्रॉफिट के लिए लेकिन हो जाए नुकसान, ऐसा भी हो सकता है। तो रिस्कलेस प्रॉफिट बोल के कुछ नहीं होता, इसलिए बताओ आर्बिट्राज किल्स आर्बिट्राज। आज के दिन पे एल्गो ट्रेडिंग आ गया है, उसमें तुम सेट कर दो, अगर शेयर प्राइस दस रुपए से ऊपर जाएगा तो सौ क्वांटिटी बाय करना, बीस रुपए को क्रॉस करेगा तो दो सौ क्वांटिटी, ऐसे करके तुम सेट करते जाओ। तो उससे तुम थोड़ी लग सकता है, उससे मैनुअल में कोई नहीं लग सकता है। तुम मैनुअल देख के मार रहे हो और वो एल्गो सेट है, तो पहले तो उसका ट्रेड एग्जीक्यूट होगा ना, ठीक है। तो ये है, ठीक है। अब जैसे आ, जो फॉरवर्ड है उसका प्राइसिंग देखो, ठीक है ना? फॉरवर्ड का प्राइसिंग देखो, तो फॉरवर्ड का जो प्राइसिंग है बेसिकली वो क्या है, K is what, S zero E to the power delta T. कुछ भी नहीं है, आज का दाम क्या है एस जीरो, तुमको निकालना है फ्यूचर का दाम, तो S zero E to the power delta T. जैसे मान लो आज का जो शेयर प्राइस है वो है 500, रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है 5% एंड जो टाइम पीरियड है वो है 5 इयर्स, ठीक है। तुमको निकालना है के जीरो। वाई के जीरो, वाई के जीरो, के फाइव क्यों नहीं है, के जीरो क्यों है? क्योंकि रेट तो आज ही फिक्स हो रहा है, रेट है 5 साल आगे का, कि भाई आज का अगर दाम चल रहा है 500 तो 5 साल बाद इसका शेयर प्राइस कितना हो सकता है, बट रेट तो आज ही फिक्स हो रहा है, इसीलिए के जीरो कितना आ रहा है बताओ? तो 500 ई टू the power 5 into 0.05 कितना आ रहा है बताओ, कैलकुलेट करिए। 642, 500 है, चेक करो, हाँ कितना आ रहा है, 6.012। तुम समझा, आज का रेट के हिसाब से 5 साल आगे का रेट कितना निकल के आ रहा है, 642। अब हम तुमको दिखाते हैं इसमें प्रॉफिट लॉस कैसे होता है, ठीक है। यहां तक कॉपी करो, यहां तक पहले कॉपी करो। हाँ खुशी मैं बता रहा हूं, कॉपी हुआ, ठीक है। अब यही चीज देखो, जैसे मान लेते हैं एस वन एक साल के बाद, अब एक साल बीत गया, ठीक है, एक साल के बाद शेयर का दाम हो गया 450, ठीक है। अब मान लेते हैं जो टाइम पीरियड है वो है 4 इयर्स, ठीक है, और डेल्टा जो है वो है तुम्हारा 5% ही। तो अब तुम जब के वन निकालेगा तो क्या निकलेगा, 450 e to the power 4 into 0.05 कितना आ रहा है बताओ? कैलकुलेटर कहाँ है? तुम याद कम रखती हो और भूलती ज्यादा हो।
कितना आ रहा है? Five forty nine point six three. अब मेरा बात समझो, हर फॉरवर्ड या फिर ऑप्शन का एक अंडरलाइंग होगा। जैसे इस केस में जो अपने फॉरवर्ड का प्राइसिंग कर रहे हैं, इसका अंडरलाइंग क्या है? वो शेयर प्राइस। फॉरवर्ड किस चीज का है? उस शेयर प्राइस का है ना। अब देखो यहां पर देखो, अब जैसे मान लो यहां पर मैंने एक लॉट के लिए अगर किया है और मान लेते एक लॉट में हजार शेयर है, ठीक है, मैंने बाय का कॉन्ट्रैक्ट किया, बाय का, मैंने बाय का कॉन्ट्रैक्ट किया, मैंने क्या बोला, और जैसे मान लो आ, कि पांच साल का था ना, मैंने बाय का कॉन्ट्रैक्ट लगाया, तो रेट किस पे होगा? ये इस पे नहीं, ये वाला। मैंने अगर एक लॉट फॉरवर्ड बाय का लगाया, फॉरवर्ड बाय का मतलब क्या है कि हम तुमसे, चीज समझो, अब इसका हिंदी में मतलब समझो, हम तुमसे ये जो कंपनी का शेयर प्राइस है, फॉर एग्जांपल आईटीसी, हम तुमसे ये कंपनी का शेयर प्राइस पांच साल बाद खरीदेंगे, चलो रेट आज ही फिक्स कर लेते हैं। तो कुछ कुछ करके अपने अपने जो कैलकुलेशन की आगे का रेट, आगे का रेट, तो कुछ कुछ करके जो कैलकुलेशन निकल के आया वो निकल के आया 642। तो हम तुमसे पांच साल बाद ये कंपनी का शेयर खरीदेंगे, हजार क्वांटिटी खरीदेंगे, रेट आज ही फिक्स कर लेते हैं। तो रेट कितना निकल के आया? 642। अब रेट कुछ भी हो जाए, जीरो हो चाहे हजार हो, हमको हजार क्वांटिटी खरीदना होगा। कितना पे? 642 पे। अब समझा फॉरवर्ड का मतलब, ठीक है। अब हुआ क्या, एक साल हो गया, ठीक है, हमको अब जब हम फॉरवर्ड बाय करते हैं, मेरे को डर किस चीज का लगेगा? कहीं दाम कम ना हो जाए, राइट। एक्चुअल में हुआ क्या, मेरा डर मटेरियलाइज हो गया, कम हो गया ना। तो जो चीज हम खरीदे थे, जो चीज हम खरीदने के लिए बोले थे 642 में, उसी चीज का आज दाम कितना हो गया? 549.63। समझा आप चीज को? हाँ, उसी चीज का आज दाम कितना हो गया? 549.63 हो गया। तो कितने का नुकसान हो रहा है मेरे को एक एक शेयर पे? 92 पॉइंट समथिंग कितने का किए थे अपन, तो मोटा मोटी 92,000 का मेरा में नुकसान दिखा रहा होगा। समझा? आज आगला जब आगला के संग जब हम कॉन्ट्रैक्ट किए हैं, ठीक है, फॉर एग्जांपल बैंक के संग में किए हैं, तो वो मेरे से मार्जिन मांगा होगा ना, बोला आपको दो लाख रुपए मार्जिन का देना होगा। तो दो लाख में 92,000 माइनस, हम मुझसे पूछे भैया मेरा मार्जिन में कितना बैलेंस दिखा रहा है, तो बोला भैया आप जो दिए थे उससे 92,000 अभी आज के दिन पे माइनस में है। समझा? तो अब मेरे को डर क्या लग रहा है कहीं और नीचे ना हो जाए, तो हम बोले भाई छोड़ो, गलती हो गया, माफ करो, आज ही इसको ए उठ, आज ही इसको स्क्वायर ऑफ करते हैं। स्क्वायर ऑफ मतलब जो उस समय किए थे आज उल्टा ट्रेड लगाएंगे, तो कितने का नुकसान में बाहर निकलेंगे?
जो उस समय हम क्या किए थे, बाइक ऑर्डर लगाए थे ना, तो एक साल बाद जो फॉरवर्ड का जो दाम चल रहा है वो चल रहा है 549। हम बोला आज ही इसको स्क्वायर ऑफ कर देते हैं, खत्म करो झमेला, मेरे को कुछ नहीं करना है। तो उस केस में कितने का नुकसान दिखाएगा? 92,000 का नुकसान दिखाएगा। ये नुकसान मैंने देना है क्योंकि फ्यूचर मतलब ऑब्लिगेशन, चाहे प्रॉफिट हो चाहे नुकसान हो, तुमको इसको एग्जीक्यूट तो करना ही पड़ेगा। इसको बोलते हैं स्क्वायर ऑफ करना। कुछ लिखो मत, कुछ लिखो मत, इसको बोलते हैं स्क्वायर ऑफ करना। स्क्वायर ऑफ का मतलब क्या होता है, तुम जो ट्रेड लगाया उसका ठीक उल्टा कर रहे है तुम। उस समय किया था प्लस तो अभी होगा माइनस। हम जैसे कभी कभी बोलते हैं टर्मिनल पे स्क्वायर ऑफ कर दो। स्क्वायर ऑफ का मतलब क्या है, अगर कुछ माइनस में है तो प्लस करो, कुछ प्लस में है तो माइनस करो, ठीक है। तो यहां पर बेसिकली 92,000 का नुकसान हो गया, इस ट्रेड में तो नुकसान हो गया, ठीक है। अब एक चीज देखो, ठीक है, अब जैसे ये वाला जो है, आ, यहां पर कहां आएगा, जैसे एक मिनट देना, हाँ, डेरिवेटिव्स में आओ। शेयर का ना मंथ एंड का डेरिवेटिव होगा, ठीक है। जैसे एसबीआई स्टॉक फ्यूचर्स देखो, ठीक है, आ, एक मिनट, हाँ, स्टॉक फ्यूचर्स देखो, अभी जैसे सितंबर तो हो गया खत्म, ठीक है, तो अभी क्या क्या दिखेगा, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, ठीक है। स्पॉट कितना चल रहा है, स्पॉट कितना चल रहा है बताइए, स्पॉट कितना चल रहा था, 802। एक महीना आगे का रेट कितना चल रहा है देखो, रुको मैं तुमको दिखाता हूं। ओपन हुआ, हाई हुआ, लो, क्लोजिंग देखो, क्लोजिंग देखो, एक महीना आगे का कितना चल रहा है 809, दो महीना आगे का कितना चल रहा है 814, तीन महीना आगे का कितना चल रहा है 819। ऑब्वियस सा बात है, अरे it's just the interest cost. Future का मतलब क्या है, फॉरवर्ड का मतलब क्या है, सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, पैसा नहीं लगा है। मुंह बोली मैं क्या बोला कि भैया मैं तुमसे, इसका मतलब क्या, देखो मैं तुमको समझाता हूं। ये जो 28 नवंबर का जो कॉन्ट्रैक्ट है ना, और ये जो दाम है, आ, आ, जैसे मान लो 814 मान लो, ठीक है, इसका मतलब क्या है, मैं बोला भैया मैं तुमसे ये शेयर खरीदूंगा, एसबीआई स्टॉक का नाम है, जिसका दाम आज चल रहा है कितना, 802, यही सेम चीज मैं तुमसे खरीदूंगा, कब खरीदूंगा, दो महीना बाद, दो महीना बाद खरीदूंगा, चलो रेट आज ही फिक्स कर लेते हैं। तो आज का रेट फिक्स क्या हुआ, 814, बट पैसा देना कब है, दो महीना बाद। ये समझो, आज खाली मुंह बोली कॉन्ट्रैक्ट हुआ और इस मुंह बोली कॉन्ट्रैक्ट के लिए मेरे को कुछ मार्जिन जमा करना पड़ेगा, क्योंकि इंसान का जवान का कोई वैल्यू नहीं है, तो इसीलिए 20% मार्जिन रखता है। अब जैसे देखो इसमें यहां पर दिखाएगा क्या लॉट साइज कितना है, volume freeze quantity, underlying and information, दिखाएगा, एक मिनट रुको। एक बार गूगल पे सर्च करो ना, लॉट साइज फॉर एसबीआई कितना है, उसमें दिखाता है, मनी कंट्रोल में दिखाता है। यहाँ दिखा नहीं है, इसमें सारा ही डेटा, बट दिखा नहीं रहा है। कितना आ रहा है लॉट साइज? हाँ 750 दिखा रहा है ना, हाँ तो 750 होगा, समझा? देखो तो अब एक चीज समझो, अब एक चीज समझो, 750 का लॉट साइज है ना। अब तुम अगर सेल का ऑर्डर लगाते हो, तुमको लगता है एसबीआई बहुत हाईली प्राइस्ड है, एक लॉट सेल कर देते हैं, तो तुम आज पहले मार्जिन जमा करेगा तभी तुम्हारा ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा, नहीं तो ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा। ठीक है, मार्जिन पहले तुमको जमा करना पड़ेगा। सारा फ्यूचर्स में खेला है मार्जिन का, और वो हर समय मार्क टू मार्केट होगा। और जहाँ तुम्हारा जो मार्जिन है, शुरू में मान लो तुम 2 लाख रुपए डाल दिया, that is initial margin, जहाँ वो मेंटेनेंस के नीचे गया तुमको एक मार्जिन कॉल जाएगा, भैया सौदा काट दे कि मार्जिन जमा कर रहे हैं, तुम लोग नहीं नहीं भैया जमा कर रहे हैं। तो मेंटेनेंस मान लो है 20,000 रुपए, जहाँ 20,000 के नीचे जाएगा वो ऑटोमेटिक तुमको बोलेगा मार्जिन कॉल में भैया आप रिप्लेस कर रहे हैं कि सौदा काटे। तो वो मार्जिन का खेला, लोग फंसता कहाँ पर है, पूरा गला तक माल भर लेगा यहाँ तक, ठीक है, एकदम घर चलाने का पैसा से फाटका कर रहा है, क्योंकि वो लोग को वो मिल रहा है ना, डोपामीन मिल रहा है इससे, मतलब कुछ पता नहीं है, कुछ नहीं है, चलो बाय कर लो, क्या है, ठीक है, यहाँ तक माल भरेगा। फिर क्या होगा, अब जैसे क्या होता है इसमें, जैसे समझो 814 है, ठीक है, क्या, क्या बड़ा बात है, एसबीआई 50 रुपए गिर जाएगा एक, एक महीना में, ठीक है, तो आठ पचास इंटू साढ़े सात सौ का लॉट साइज वो बोल रही है, करो कितना होता है, साढ़े सात सौ इंटू पचास, thirty seven thousand five hundred हो गया। तुम्हारा कैपिटल कितना लगाया, तुम मान लो 2 लाख रुपया लगाया, ठीक है, मार्जिन मान लो माँगता 2 लाख रुपया, 2 लाख मांगेगा नहीं, मान लो 1.5 लाख रुपया लगाया, तो 1.5 लाख में 37,000 का नुकसान हो गया, तो 25% कैपिटल सफा। नहीं समझा अभी भी। 1.5 लाख में अगर 37,500 का नुकसान हो गया तो 25% कैपिटल सफा हो गया ना। अब कैपिटल कितना बचा तुम्हारे पास, 1,12,000।
सैंतीस हजार। तो सोचो एक ट्रेड में तुम अपना जमा पूंजी का पच्चीस परसेंट लुटा दिया। यही अगर तुम शेयर बाय करता तो मान लेते एक लाख साठ हजार का, तो कितना शेयर आता? दो सौ, दो सौ शेयर आता ना, आठ सौ का भाव में दो सौ शेयर आता, करो आठ सौ इंटू दो सौ, तो दो सौ शेयर में पचास रुपए करके नुकसान कितना होता? दस हजार। दो सौ शेयर में पचास रुपए करके नुकसान कितना होता? दस हजार। यही तुम क्या किया, जहाँ तुमको नुकसान होता दस हजार का, वहाँ तुम नुकसान दिया कितना? सैंतीस हजार का, मतलब तुम चार गुना नुकसान दे दिया। क्यों? क्यों? क्योंकि तुम चार गुना लेवरेज लिया। ये फ्यूचर में होता है प्रॉब्लम। फ्यूचर में कब करना चाहिए काम? जब मान लो तुम्हारे पास में पैसा है तब करो फ्यूचर में काम। जैसे मान लो छह लाख रुपए तुम्हारे पास में है, वो तुम एफडी में लगा रखा है, अब तुम क्या कर रहे हो, बोल रहे हैं हम आपसे ये चीज दो महीना बाद खरीदेंगे, दो महीना बाद तुम्हारा एफडी मैच्योर होगा, तुम वो पैसा देके पूरा माल उठाएगा। ऐसा टाइप का काम सेफ है। इसलिए इक्विटी में काम करना चाहिए, F&O में काम नहीं करना चाहिए। Future is having no future, ठीक है। तो फ्यूचर में काम is totally waste. तुम स्टॉक, क्योंकि तुम अल्टीमेटली कर क्या रहे, तुम चार गुना माल उठा रहे एक तरीके से। तुमको कोई ऑप्शन दे रहा है तो तुम क्या कर रहे हो, तुम चार गुना माल उठा रहे हो, तुम कुछ नहीं कर रहे, ठीक है। ये समझा ना प्रैक्टिकल। अब एक चीज और एक इसमें किक है, क्या समझो, जैसे जैसे ना फ्यूचर का टाइम आएगा, जैसे देखो ये जो गैप है ये आठ सौ नौ है और अभी ये आठ सौ दो, तो ये सात रुपए का जो गैप है ना ये धीरे धीरे कम होता जाएगा। क्यों कम होता जाएगा बोलो तो? इंटरेस्ट, एक दिन का जो ब्याज होगा वो कितना होगा, दस पैसा, बीस पैसा, तीस पैसा। एक महीने का ब्याज है सात रुपया, तो उसको डिवाइड करेगा अगर थर्टी से, तो एक दिन का ब्याज कितना आ रहा है, बीस पैसा ना। अगर मान लो एक्सपायरी में अभी एक दिन बचा है, अगर मान लो एक्सपायरी में अभी खाली एक दिन बचा है, तो एक दिन में कितना ब्याज का डिफरेंस होगा, बीस पैसा का। तो अगर वो चल रहा है आठ सौ दो, तो ये चलेगा आठ सौ दो पॉइंट थ्री या फिर टू पॉइंट टू। तो एफ जो फ्यूचर्स है और जो स्पॉट है वो कन्वर्ज करेगा। कन्वर्ज कब करेगा, मैच्योरिटी पे। धीरे जितना गैप ज्यादा होगा उतना डिफरेंस भी ज्यादा होगा। तो बेसिकली फॉरवर्ड फ्यूचर क्या है, तुम स्पॉट बाय नहीं कर रहे, तुम स्पॉट बाय नहीं कर रहे, तुम खाली एक कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रहे हैं कि तुम फ्यूचर में बाय करेगा। तो तुम क्या सेव कर रहे हैं मेरे को ये बताओ ना। अगर हम बोलते हैं कोई चीज अगर हम आज बाय करते हैं तो पैसा लगेगा, लेकिन हम बोलते हैं हम आज नहीं बाय करेंगे, हम एक साल बाद बाय करेंगे, तो क्या सेव होगा बताओ?
फाइनेंस में हम लोग हमेशा ये मान के चलते हैं कि हम लोग का जो पैसा है ना वो ब्याज का है। तुम किसी से भी पैसा मांग के देख लो, वो तुमको हमेशा यही बात बोलेगा, बोलेगा मेरा तो ब्याज चल रहा है। कुछ भी बोल देगा, मेरा होम लोन चल रहा है, मेरा कार लोन चल रहा है, बोलेगा पैसा मांगे बड़े आदमी मैं आपको दे दूंगा बट ब्याज लगेगा। सिंपल सा हिसाब है, बुरा मानने का बात नहीं है। तुम्हारे घर में चाचा ताऊ मामा मौसा, तुम किससे पैसा मांगा, पापा किससे मांगे, इसमें बुरा मानने का बात नहीं है, ब्याज तो लगेगा भैया पैसा का, ठीक है। तो जैसे मान लो तुम अगर आज कोई चीज बाय करता है, जैसे मान लो एसबीआई है, ठीक है, तुम मान लो इसका साढ़े सात सौ क्वांटिटी बाय करता है, करो तो एक बार कितना होता है, आठ सौ इंटू साढ़े सात सौ कितना होता है बताओ तो एक बार, छह लाख होता है। अगर तुमको साढ़े सात सौ क्वांटिटी बाय करना है तो छह लाख लगेगा। यही तुम मान लो तीन महीना बाद बाय करता है, ठीक है, तो तीन महीने का ब्याज का कॉस्ट कितना है, तीन परसेंट मान लो, तो अट्ठारह हजार रुपये है ना। तो यही चीज अगर मान लो तुम बोलता है कि हम आपसे तीन महीना बाद में बाय करेंगे, तो सामने वाला का बेवकूफ है जो तुमको बोलेगा ठीक है तीन महीना बाद हम आपको छह लाख में दे देंगे। नहीं, तीन महीना बाद जब देंगे तो ब्याज का भी तो लेंगे पैसा, तो वो चीज फॉरवर्ड का प्राइस में इंक्लूड हो रहा है, इसीलिए फॉर्मूला बना S zero E to the power delta T, क्योंकि when you are buying spot you are borrowing the money. अगर तुम एक चीज सोचो, कैलकुलेशन देखो, कैलकुलेशन क्या बोलता है, तुम मान लो आज तुमको छह लाख रुपए का स्टॉक बाय करना है, तुम पैसा बोरो किया, तीन महीने के लिए बोरो किया, ठीक है, तीन महीने के लिए बोरो किया, तुम्हारा तीन परसेंट ब्याज लगेगा। तो आज तुम छह लाख रुपए का स्टॉक खरीद लिया और तीन महीना बाद तुमको अठारह हजार रुपया ब्याज के देना पड़ेगा, तो तुम्हारा टोटल कॉस्टिंग कितना आया, छह लाख अठारह हजार। तो फॉरवर्ड में भी तो यही होना चाहिए, तुम अगर कोई चीज आज नहीं खरीद के तीन महीना बाद खरीदेगा तो कितना दाम लगेगा, छह लाख अठारह हजार। वही आ रहा है ना, S zero E to the power delta T. तुम उसी स्टॉक को आगे लेके जा रहे हो और कुछ नहीं कर रहे हैं, तुम वही स्टॉक को आगे लेके जा रहे हो और तुम कुछ भी नहीं कर रहे हो, इसलिए फॉर्मूला बना S zero E to the power delta T. आगे का रेट है, आगे का रेट है, लेकिन रेट आज फिक्स हुआ है तो आगे का, ठीक है। तुम एक ऐसे आदमी से कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो जिसके पास में शेयर है, तुम क्या बोला, सर हम आपसे ये शेयर खरीदेंगे, तीन महीना बाद रेट आज फिक्स कर लेते हैं, तो रेट फिक्स हो गया आठ सौ पे तीन परसेंट एक्स्ट्रा, तो आठ सौ का तीन परसेंट आठ सौ चौबीस, आठ सौ चौबीस का रेट फिक्स हो गया, ठीक है। तो एट ट्वेंटी फोर का जो रेट फिक्स हो गया, तुम एक बात समझो, अगला अगर अब तुम अपने हिसाब से सोच रहे हो ना, अब तुम इसके हिसाब से सोचो, अगर ये अपना सामान आज बेचता तो इसको कितना मिलता, छह लाख मिलता, उसको वो तीन परसेंट ब्याज पे लगा देता तीन महीने के लिए, है ना? नहीं समझा? छह लाख का तीन परसेंट अट्ठारह हजार होता है ना। तो अगर यही वो आदमी अपना सामान आज बेचता, किसी और किसी और आदमी को बेच देता, उसको छह लाख रुपया मिलता, उसको तीन महीना में ब्याज कितना मिलता? तीन परसेंट। तो तीन महीना बाद वो कितना पे खड़ा होता? छह अट्ठारह पे ना। तो तीन महीना बाद उसको कितना चाहिए होगा? छह अट्ठारह। इसीलिए ये चीज हो रहा है, ठीक है? क्लियर है ये चीज? क्यों S zero E to delta T हो रहा है? अब इसमें और भी कॉम्प्लिकेशन आएगा। बेसिक तो ठीक है, एक चीज दोबारा लास्ट बार बता रहे हैं, एक बेसिक चीज समझ लो दोबारा। ये क्यों ब्याज का चक्कर क्यों हो रहा है? मान लेते हैं मेरे पास में शेयर है एमआरएफ का, ठीक है? एमआरएफ का एक शेयर का दाम है एक लाख, ठीक है? मेरे पास में इसका दो हजार शेयर है, ठीक है? कितना होता है बताओ तो, मैं कभी गिना नहीं। बीस करोड़ हो रहा है कि दो सौ करोड़ हो रहा है? ठीक है, बीस करोड़ हो रहा है, ठीक है? मेरे पास इतना एमआरएफ का शेयर है, ठीक है? मेरे पास एक जन आया, हमको इसको सलटाना भी था, मेरे को बोला भैया हम आपसे तीन महीना बाद खरीदेंगे, ठीक है? हम आपसे तीन महीना बाद खरीदेंगे, मतलब मेरे को क्या करना है? बेचना है। वो मेरे से तीन महीना बाद खरीदेगा, बोला भैया चलो रेट आज ही फिक्स कर लेते हैं। हम बोला भैया तीन महीना पे मोटा मोटी मेरा जो है कैलकुलेशन चार परसेंट का ब्याज हमको चाहिए। तो हम अगला को रेट कोट करेगा ना, हम अगला को रेट कोट करेगा, क्योंकि देख अगर हम मार्केट में ये बेचता है तो बीस करोड़ आज हम आ जाएगा, उस पर चार परसेंट ब्याज जोड़ूँगा तो अस्सी लाख आएगा। बीस करोड़ का चार परसेंट कितना होता है? अस्सी लाख आता है ना। तो मेरे को आज से ठीक तीन महीना बाद कितने रुपए चाहिए? बीस करोड़ अस्सी लाख। तो हम उसको क्या रेट कोट करेंगे? हम बोलेंगे भैया देखो एक लाख का शेयर है, चार परसेंट का हिसाब, माने आगे का दाम बोलेंगे ना उसको हम, हम बोलेंगे भैया चलो रेट आज फिक्स किए एक लाख चार हजार। एक लाख चार हजार का जो रेट फिक्स हो गया ना, अब ये ये एक लाख चार हजार कैसे आया? S zero E to the power delta T, ये रेट आगे का है, मेरे को पैसा बाद में मिलेगा। मार्जिन रखेंगे दोनों पार्टी, एक कॉमन पार्टी के पास में, वो सब डिफरेंट चीज है, ठीक है, वो डिफरेंट चीज है। बट ये जो रेट जो फिक्स हो रहा है, ये रेट कैसे आ रहा है एक लाख चार हजार रुपए का? S zero E to the power delta T, ठीक है। तो फॉरवर्ड का मतलब क्या होता है बताओ? फॉरवर्ड में और फ्यूचर्स में क्या फर्क है? फ्यूचर्स क्या होता है? एक्सचेंज ट्रेडेड, और क्या होता है बताओ? स्टैंडर्डाइज्ड, राइट। इसमें क्या होता है? मार्क टू मार्केट। फ्यूचर्स में मार्क टू मार्केट का मतलब क्या होता है? एवरी डे जैसे जैसे अंडरलाइन का वैल्यू चेंज होगा वैसे वैसे फ्यूचर्स का भी वैल्यू चेंज होगा। अभी जैसे मैंने आपको दिखाया ना, ये वाला जो है, अब क्या होगा, हम लोग आज क्लास करें ना, हम लोग कल देखेंगे, कल मार्केट खुलेगा, जो चीज ये जो रेट है इसी का दाम क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर अभी 802 है बोल के ये है, अगर कल वहाँ पर 792 हो जाएगा तो सबका दाम मोटा मोटी दस रुपए से कम हो जाएगा। यही मैं तुम लोगों को समझा रहा हूँ कि जब दस रुपए से कम होगा और तुमने अगर बाय एग्जीक्यूट किया है तो साढ़े सात सौ शेयर पे दस रुपए करके साढ़े सात हजार रुपए तुम्हारा डीमैट अकाउंट से कट हो जाएगा, क्योंकि futures are mark to market and forward is over the counter. तो ओवर द काउंटर में क्या होता है, मार्जिन रहता है बट वो डेली मार्क टू मार्केट नहीं होता है। मार्जिन पहले नहीं होता था लेकिन अभी होता है। किसमें ज्यादा सिक्योरिटी फील हो रहा है? फ्यूचर्स में, क्योंकि एक्सचेंज ट्रेडेड है, वहाँ पर हो सकता है लॉस बहुत ज्यादा हो जाए, अगला डिफॉल्ट कर जाए। Credit risk is minimise in both, but case ऐसा जिसमें जीरो जीरो का चांस है वो एक्सचेंज वाले में है, क्योंकि एक्सचेंज दोनों से मार्जिन लेता है, ठीक है ना। फ्यूचर्स में वो बहुत सिंपल सिस्टम है यार। तूने अब जैसे देखना, मैं तो इसका बात बताता हूँ, तूने मान ले ये वाला खरीदा है, 814 वाला खरीदा है, ठीक है, तूने ये अगर 814 वाला खरीदा है, कुछ नहीं है इसमें, देख तूने आज बाय किया 814 में, ठीक है, तेरा हजार क्वांटिटी है, इसका दाम हो गया 802 कल, ठीक है, तो क्या होगा तेरे में माइनस बारह हजार। तूने यहाँ पर चालू किया मान ले एक लाख रुपए से, माइनस बारह हजार मतलब तेरा बैलेंस कितना दिखाएगा, 88,000, दाम हो गया 792, दस रुपए और कम हो गया, यहाँ पर हो जाएगा माइनस दस हजार, कितना बैलेंस दिखाएगा 78,000, ठीक है। फिर मान ले रेट हो गया 780, कितना कम हुआ, बारह रुपए और कम हुआ, माइनस बारह हजार हुआ, कितना है और बरा, हाँ 66,000 हो रहा है। फिर मान ले रेट हो गया साढ़े सात सौ, कितना का नुकसान आ रहा है, माइनस तीस हजार हो रहा है, ठीक है। जैसे विजय माल्या स्कैम किया था एसबीआई के साथ में, वैसे मान लेना कोई स्कैम आ गया, कोई स्कैम आ गया मान लो, ठीक है, तो शेयर प्राइस ऐसे ही गिरेगा, कितना हो रहा है बता, 36 हो रहा है। अब यहाँ पर क्या होगा ना, अब जैसे मान लें यहाँ पर, यहाँ पर एक है मेंटेनेंस मार्जिन जो है वो है पचास हजार का। अब यहाँ खेला समझ, अब ये 36,000 हुआ ना, अब जैसे पचास हजार के नीचे जाएगा तेरे को एक मार्जिन कॉल जाएगा, मार्जिन कॉल में तेरे को बोला जाएगा restore your margin back to original which is 1 lakh और else will scare off the trade, ठीक है। तो एक हो गया तुम्हारा इनिशियल मार्जिन, ये हो गया तुम्हारा मेंटेनेंस मार्जिन। अब ये जो है मार्जिन कॉल जो जा रहा है, तो ये जो वेरिएशन मार्जिन इसको क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये कितने का भी हो सकता है। ये अगर मान लो शेयर प्राइस तीस रुपए से नहीं गिर के चालीस रुपए से गिरता, अभी तुम्हारा यहाँ पर 36,000 आ रहा है, तो मार्जिन कॉल कितने का जाएगा, 64,000 का, क्योंकि 36 plus 64 is how much, 1 lakh. यही अगर मान ले चालीस हजार का नुकसान होता तो कितने का मार्जिन कॉल जाता, 26 तो हो रहा है ना, 74 का जाता, ठीक है। तो मार्जिन कॉल जो है वो कितने का जा रहा है, वेरिएशन मार्जिन है। तो इनिशियल मार्जिन जो स्टार्टिंग में डाल रहे हैं, मेंटेनेंस मार्जिन जिसके नीचे जाने से मार्जिन कॉल जाएगा, एंड मार्जिन कॉल कितने का भी जा सकता है। वो जो वेरिएशन मार्जिन है बेसिकली डिफरेंस का, restore your margin back to original. Clear है? बोलो, ठीक है यहां तक? ठीक है। अब एक चीज देखो, एक चीज और बता रहे फिर छोड़ रहे, ठीक है। मेरे को यहां पर देखो एक कंपैरिजन करना है, share buy versus forward buy, ठीक है। इसमें बताओ क्या क्या आएगा। तुम फॉरवर्ड बाय कर रहे हो तो आज क्या लग रहा है? कुछ नहीं बाय, कुछ नहीं सेल। फॉरवर्ड बाय सेल का मतलब क्या? कुछ नहीं, खाली मुंह जबानी हुआ है, मार्जिन रख रहे ठीक है, बट आज तो कुछ पैसा then लेन तो नहीं हुआ ना, पैसा then लेन मार्जिन में हुआ। एक बार उसको साइड रखो, मान लेते फॉरवर्ड में सामने वाला पार्टी बहुत अच्छा बोला, भैया आपसे क्या है, आप तो हमारे अपने, आपसे क्या मार्जिन रखवाएंगे, ठीक है भैया कर लेंगे ना अपने, ऐसा टाइप का, ठीक है। तो उस केस में आज कुछ पैसा नहीं लगा। यही अगर तुम शेयर बाय करता तो क्या होता, तुमको हमेशा ये दिमाग में रखो, हमेशा ही दिमाग में रखो, रुपया पैसा से किसी से मजाक नहीं, ठीक है। एकदम सिंपल है, मैं बता रहा हूं, मैंने दिया है इंटरेस्ट फ्री लोन बहुत लोगों को, बट जब मैं मांगने गया ना मेरे को कोई नहीं दिया, ठीक है। दिया एक दो दोस्त बहुत अच्छे हैं उन्होंने दिया, कुछ रिलेटिव्स हैं बहुत अच्छे उन्होंने दिया, ठीक है। बट तुम 90%, 10% जो तुम्हारा बहुत करीब है, जो एक्चुअल में तुमको ग्रो करने पे आ, देखना चाहता है, बाकी 90% लोग एक ही लाइन बोलेंगे, हमारा ब्याज चल रहा है, आपको चाहिए हम दे देंगे, हमारा ब्याज चल रहा है। सिंपल सा लॉजिक यही है भाई, फाइनेंस में पैसा फ्री का नहीं है, एकदम लॉजिक एकदम क्लियर रखो माइंड में। लाख दो लाख तक किसी को फर्क नहीं पड़ता यार, उसके बाद तुम क्यों क्यों कंपनी आईपीओ लाता है, क्योंकि 10 20 50 करोड़ तक ठीक है, relatives if your high end family है, 20 करोड़ 30 करोड़ तक भी तुम मैनेज कर लेगा, बट तुमको एक ऐसा विजन है, एक ऐसा प्रोजेक्ट है जहां पर तुमको 100 करोड़ का इन्वेस्टमेंट चाहिए, तो तुम कितना लोग से पैसा मांगेगा? वहां पर अब कंपनी आईपीओ लाता है, जब कंपनी के पास लगता है अभी रिलेटिव फैमिली तक कितना, 5 करोड़ 10 करोड़ मैक्सिमम, वो भी मैक्सिमम बता रहा हूं मैं, अच्छा अच्छा फैमिली में 10 करोड़ तक तुमको क्राउड फंडिंग मिल जाएगा, उसके आगे नहीं मिलता भाई, बैंक का भी लिमिटेशन है, तभी तो आईपीओ लाता है ना कंपनी, इनिशियल पब्लिक ऑफर।
तो शेयर बाय में क्या हो रहा है, पैसा लग रहा है, मतलब शेयर बाय में क्या लगेगा, ब्याज लगेगा, क्योंकि पैसा तो बोरो करके शेयर खरीद रहे हैं ना। तुम ये मत समझ कि सर मेरा तो पापा के पास दस करोड़ रुपए है, उसको साइड रखो, वो पैसा का भी तो कॉस्ट है ना भाई। तो पैसा तुम्हारा अपना है या बोरो किया हुआ है, हमेशा ये समझो कि बोरो बोरो किया हुआ है। तो शेयर बाय में क्या हो रहा है, ब्याज लग रहा है, बट फॉरवर्ड बाय में क्या हो रहा है, ब्याज नहीं लग रहा है। शेयर बाय में क्या होगा और सोचो, तुमको डिविडेंड मिलेगा, क्योंकि तुम कंपनी का मालिक है, तो कंपनी का सारा प्रॉफिट भी तुम्हारा, डिविडेंड भी तुम्हारा। लेकिन फॉरवर्ड बाय में अभी मालिक कौन है, सामने वाला मालिक है। हम तो कॉन्ट्रैक्ट किए ना कि तीन महीना बाद हम कंपनी के मालिक बनेंगे, तो यहाँ डिविडेंड मिलेगा, वहाँ डिविडेंड नहीं मिलेगा, यहाँ इंटरेस्ट कॉस्ट लगेगा, वहाँ इंटरेस्ट कॉस्ट नहीं लगेगा। अब शेयर को छोड़ो, सोचो कि तुम कॉपर का काम करता है या फिर तुम गोल्ड का काम करता है, ठीक है। गोल्ड में तुम कभी कोई जुआ, जुआरी बोल रहे थे, सॉरी, ज्वेलर के पास में अगर जाएगा, ठीक है, ज्वेलर के पास में जाएगा तो वो लोग का गोल्ड का एक स्टोरेज कॉस्ट होता है। स्टोरेज कॉस्ट का मतलब होता है हाई एंड उसको वो रखना पड़ता है, देखता है ऐसे टीवी में दिखाता है पूरा, ऐसे घुमाता है उसको, फिर उसके अंदर चाबी रहता है, लॉक रहता है, फिर उसके अंदर सोना निकलता है। नहीं देखा तुम लोग? ऐसा दिखता नहीं है, गोल गोल घुमाता है उसको, क्या बोलते हैं उसको, है तुम्हारे घर पे? हम ये सुनना चाहते थे, ठीक है। तो बेसिकली वैसा टाइप का, ठीक है, तो हम लोग चलेंगे देखने, ठीक है। तो उसके, उसका एक स्टोरेज कॉस्ट है, ठीक है। तो अगर मान ले हम बोलते हैं कि हम फॉरवर्ड बाय करेगा, मतलब हम बोलते हैं हम तीन महीना बाद गोल्ड बाय करेगा, तो तीन महीना बाद अगर हम गोल्ड बाय करता है तो उस केस में क्या होगा, मेरे को स्टोरेज कॉस्ट नहीं लगेगा। हम बाहर चार तो बॉडीगार्ड बैठा के रखे कि भाई कोई मेरा सोना चोरी ना कर ले, तो रिस्क है ना भाई। सोना अगर तुम स्पॉट, आज लोग ई गोल्ड क्यों बाय करते हैं, क्योंकि तुम अगर बैंक लॉकर में रखता है तो तुमको तो उसका पैसा देना पड़ेगा। और घर में मान ले मासी वासी आती है इतना, हमको खुद मेरे घर में गोल्ड इतना है, टेंशन हो जाता है कभी कभी, ये मम्मी को गोल्ड पसंद है तो टेंशन हो जाता है, ठीक है। तो वही चीज है, तुम गोल्ड का स्टोरेज कॉस्ट है। अब मैं छोटा मोटा गोल्ड का बात नहीं कर रहा हूँ, मान ले 100 किलो का तेरे पास बुलियन है, ठीक है, तो वैसा मान ले पाँच है, देखो तो रात में नींद ही नहीं आएगा, तो स्टोरेज कॉस्ट है, तो वो इसमें लगेगा बट इसमें नहीं लगेगा, तो वो पैसा तेरा सेव हो रहा है। हम बोलना चाहते हैं फॉरवर्ड में क्या-क्या चीज सेव होगा, वो जो भी चीज उसमें सेव होगा वो सारा चीज इसके कॉस्टिंग में ऐड होगा, और जो भी चीज इसमें नहीं मिलेगा वो सारा चीज इसके कॉस्टिंग में माइनस होगा। जैसे डिविडेंड नहीं मिलता है तो जो चीज मेरे को नहीं मिलेगा उस चीज का पैसा हम क्यों देंगे, समझ रहा है बात को? स्टोरेज कॉस्ट नहीं लगेगा तो हम बोलेंगे ठीक है भाई तू ले। अब तुम्हारे पास में गोल्ड है, तुम आ, सोनार है, तो कोई कस्टमर आया बोला हमको बुलियन का एक लॉकेट बना के दीजिए, ठीक है, तो तुम्हारे पास में है बोल के तुम बना देगा, बुलियन में थोड़ा कारीगरी करेगा और चार दिन में उसको बना के दे देगा। अरे समझ रहे ना भाई, एक भरी सोना का दाम कितना है? सेवेंटी फाइव थाउजेंड। एक भरी मतलब टेन ग्राम्स। सो एक किलो का दाम कितना हुआ? सेवेंटी फाइव लैक्स एक एक किलो का दाम, ठीक है। मेरे को तो पता नहीं बुलियन बुलियन में कितना किलो होता है। तो जैसे मान लो कि कन्वीनियंस बोल के भी कोई चीज होता है। कन्वीनियंस मतलब क्या है? अभी एक स्टूडेंट आया मान लो, हम लोग देखो पीछे देखो सब किताब ऐसे थाक लगा के रखे हैं, क्यों? कोई स्टूडेंट आया बाहर से आया, फॉरेन से, बोला I am going to the UK, do you have the materials, I will take the coaching today. तो हम लोग ऐसे रख के रखते हैं, ठीक है। तो कन्वीनियंस होना चाहिए ना कोई कर, अरे वही तो होता है आज के, जैसे क्या होता है, तुम कोई भी दुकान में गया, नॉर्मल सोचो ना, वो स्टॉक क्यों रख के रखा है? तुम बोला भैया ब्रेड है, बोला बहन जी रुकिए दो मिनट में लाके देता हूँ, <laughs> तो जब तक वो आएगा तब तक तुम चला जाएगा, किसी के पास पेशेंस नहीं है। तो कन्वीनियंस का दाम है, कन्वीनियंस यील्ड बोलते हैं इसको। तुम्हारे पास अगर सामान है, हम तो बहुत बार बोल देते हैं भैया आपके पास है कि मंगा के देंगे। नॉर्मली वो लोग का एक पूरा कार्टेल होता है, कोई कुछ रखता है, कोई कुछ, बड़ा बाजार टाइप में, ठीक है, या फिर चांदनी में ऐसा होता है, हाँ मैं भूल गया कहाँ होता है, इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट में ऐसा होता है कि वो इसका एक छोटा सा शॉप रहता है हंड्रेड स्क्वायर फुट का, वो लेकिन बेचता सब है। उसको कुछ भी बोल, भैया तार है, भैया सॉकेट है, भैया फोन है, भैया कंप्यूटर लैपटॉप, कुछ भी, प्रिंटर प्रिंटर कुछ भी बोल, स्टॉक उसके पास कोई दिखेगा नहीं। तो बोले भैया प्रिंटर है, तो बोलेगा हाँ है, क्या रेट है? फिर बोलेगा ये रेट है, बोले कहाँ है? आपको ला के दे रहे हैं ना। पहले वो पैसा ले लेगा, फिर तुमको दस पंद्रह मिनट बैठा देगा, आधा घंटा तक बैठा देगा, फिर वो जाके लेके आएगा। तो बेसिकली कन्वीनियंस का भी एक दाम है कि तुम्हारे पास है कि नहीं वो सामान। तो कन्वीनियंस यील्ड किसमें है? इसमें है, लेकिन इसमें नहीं है। तो जो चीज इसमें नहीं है, जैसे डिविडेंड नहीं है, उसका पैसा हम क्यों दे? जब मेरे को कन्वीनियंस नहीं है तो उसका पैसा मैं क्यों दूं? लेकिन मेरा बच क्या क्या रहा है? इंटरेस्ट कॉस्ट बच रहा है वो तुम ऐड करो, मेरा स्टोरेज कॉस्ट बच रहा है वो तुम ऐड करो। इसको बोलते हैं कॉस्ट ऑफ कैरी मॉडल, ठीक है। अगर तुमको एक जाना है, जैसे मान लो शेयर में, अपने तो यही कर रहे हैं ना, शेयर में अपने क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं क्या, इंटरेस्ट का कॉस्ट ऐड कर रहे हैं अपने स्टोरेज कॉस्ट, माइनस कर रहे हैं कन्वीनियंस यील्ड और माइनस कर रहे हैं अपने क्या, डिविडेंड्स, तब जाके अपना क्या आ रहा है, फॉरवर्ड का, समझा। और इस पार्ट को अपने बोलते हैं कॉस्ट ऑफ कैरी मॉडल, ठीक है। इसको कॉपी कर लो, आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे। चार गुना लेवरेज मतलब तुम डेढ़ लाख रुपया से छह लाख रुपया का माल उठा ली, इसको बोलते हैं चार गुना लेवरेज।
कल सेम टाइम पे क्लास होगा। Thank you all of you.